That everyone should get what they want. आप में से कई लोग कहेंगे सर इस इंटेंशन से क्या होगा? ओके, इंटेंशन से बहुत कुछ हो सकता है, उसके बारे में पूरी ये ज्ञान है, पूरा ये जानकारी है। 28 दिन में आप लोगों को ये चीज़ें सिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले एक मिनट के लिए आंख बंद करते हैं। आंख बंद कीजिए, चेहरे पे मुस्कुराहट लाइए एंड इमेजिन कीजिए कि जितने भी लोग इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उन सभी के घरों में बहुत सारी खुशियां आए और वो जिस चीज का सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं या जो चीज अपनी जिंदगी में अच्छी बनाना चाह रहे हैं वो अच्छी बन जाए। इतनी सी कामना करने में शायद कुछ लगेगा नहीं। आंखें बंद करके पूरी स्माइल के साथ, एनर्जी के साथ, एक्साइटमेंट के साथ, जोश के साथ, जुनून के साथ, और सभी लोग नीचे दोनों हाथ उठा के, अगर आप बैठे हैं तो बैल दीजिए दोनों हाथ उठा के तथास्तु, नहीं तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए तथास्तु, तथास्तु, तथास्तु। दोस्तों थोड़ी सी बैक स्टोरी देना चाहूंगा। आज पहला दिन है। डोंट जज the book by the cover. हो सकता है आप में से कई लोग पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हैं। जितने भी लोग पहली बार जुड़ रहे हैं उनको एक बार फिर से मैं धन्यवाद देना चाहूँगा इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए। 28 दिन का ये प्रोग्राम है, 3 जून से लेकर 30 जून तक चलेगा। रोज़ रात को 8 बजे से लेकर 9:30 बजे तक चलेगा। 90 मिनट का ये प्रोग्राम है। 90 मिनट फ्री कंटेंट, और वो भी world class content, premium content. ये दुनिया का सबसे बड़ा लंबा मोटिवेशनल वर्कशॉप है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। क्यों शुरू किया? आप में से कई लोग सोच रहे होंगे, कई लोग हमारे पास कमेंट भेजते हैं, अच्छा ये अपनी दुकान चला रहा है, ये क्या करेगा, फ्री देगा उसके बाद बेचेगा। बिल्कुल दोस्तों, नो प्रॉब्लम एट ऑल। लेकिन एक बात बताइए, क्या आपको लगता है मुझे 28 दिन यहां खड़े रह के अपना सारा काम छोड़ के 28 दिन ये फ्री डिलीवर करने की जरूरत है? दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा बैक स्टोरी कि क्यों ये प्रोग्राम आपके पास फ्री आ रहा है, और उसके बाद हम हर प्रोग्राम में ऐसी स्ट्रैटेजी सीखेंगे जो शायद लाखों रुपया देके भी आपको नहीं मिलेगी। ये मेरा वादा है। और आप में से जो भी लोग 28 दिन तक इस प्रोग्राम को 101% अटेंशन के साथ देखेंगे, मैं आपको कह सकता हूं जिंदगी भर मुझे धन्यवाद देंगे। और जितने भी लोग Magic OF Thinking Rich के ट्रू फॉलोअर्स हैं वो सभी जानते हैं कि जो मैं बोल रहा हूं वो बिल्कुल सत्य है। दोस्तों क्योंकि इस प्रोग्राम में प्रीमियम कंटेंट यानी वो कंटेंट आपको मिल रहा है जो सच में आपकी लाइफ, आपका बिजनेस, आपके रिलेशनशिप, हर चीज में काम आने वाला है। दोस्तों कैसे शुरू हुआ ये Magic OF Thinking Rich? मैं थॉट्स एंड लाइफ मास्टर करके एक प्रोग्राम करता था। 2 दिन का प्रोग्राम होता था, 15,000 रुपए कभी चार्ज करते थे, और प्रीमियम सीट्स जो होती थी उसकी 35,000 से 40,000 रुपए में हम बेचते थे। 2017-18 में मेरी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ कि मैं बहुत ज्यादा लॉसेज में चला गया, बहुत सारे लॉसेज हो गए, मतलब लॉसेज ही लॉसेज। मैं कुछ भी कोशिश कर रहा हूं तो I was not able to make profits, किसी भी तरह से प्रॉफिट में आ ही नहीं पा रहा था। इतने लॉसेज मेरी जिंदगी में हो रहे थे एंड uh, मैं बड़ा परेशान हो गया था। मैंने, मैं जो जानता था ना वो सब मैंने अपनी विद्या लगा ली थी, कुछ नहीं हो रहा था। और एक लेवल के बाद मैं इतना फ्रस्ट्रेटेड हो गया कि मुझे लगा कि यार life is not good enough. उसके बाद मैं अपने टीचर नित्य शांति के पास गया, मैंने उनसे बातचीत की और उन्होंने मुझे बिठाया, मेरे हाथ पकड़े, मेडिटेशन करवाया, मुझे पहले काम किया, बोला प्रेजेंट मोमेंट में कोई तकलीफ है? मैं आपसे पूछना चाहूँगा, इस मोमेंट में कोई प्रॉब्लम है क्या आपकी लाइफ में?
स्माइल कीजिए, एक मिनट के लिए स्माइल कीजिए। And let me ask you, is there any problem in this present moment? उन्होंने कहा ड्रॉप ऑल योर प्रॉब्लम्स। तो दोनों हाथ ऐसे कीजिए मेरे साथ, एंड दोनों प्रॉब्लम्स, जितनी भी प्रॉब्लम्स है, drop, drop all your worries, सारी टेंशन्स को, सारी प्रॉब्लम्स को रोक दीजिए। इस मोमेंट में आप मेरे साथ हैं। पैसों की प्रॉब्लम है, छोड़ दीजिए, देखेंगे बाद में, ये प्रोग्राम खत्म होने के बाद देखेंगे। नित्य शांति ने मुझे कहा भूपेंद्र पैसों की प्रॉब्लम है, ये अपनी मीटिंग होने के बाद देखेंगे, उसके बारे में बाद में सोचेंगे। और जब बातें हुई तो एक छोटा सा सवाल उन्होंने पूछा, why, why do you think, क्या रीजन है कि तेरी जिंदगी में पैसों की प्रॉब्लम है, क्या रीजन है? तो उन्होंने मुझे कहा कि शायद कोई तो पर्पस है जिसके कारण तेरी जिंदगी में यह प्रॉब्लम आई है। तो उन्होंने मुझसे पूछा, तू जब training के फील्ड में आया भूपेंद्र तो क्या रीजन से आया? मैंने कहा मैं training के फील्ड में आया इसलिए आया ताकि मैं लोगों को बता सकूं कि training जैसा कोई फील्ड है जहां पे खड़े होने के बाद मेरे जैसा इंट्रोवर्ट इंसान सीखने के बाद एक्सट्रोवर्ट हो सकता है। तो भूपेंद्र तूने क्या सोच के किया? मैंने कहा मैंने ये सोचा कि जो नॉलेज मुझे हजारों रुपए दे के मिली, लाखों रुपए दे के मिली, वो नॉलेज पचास रुपए, सौ रुपए या फ्री ऑफ कॉस्ट लोगों के पास पूछे पहुंचे। और उन्होंने कहा तूने ये किया? मैंने कहा मैंने शुरुआत में किया था, लेकिन दो लोग आते थे, फ्री में दो दिन सुनते थे, उसके बाद चले जाते थे। बोले भूपेंद्र तूने आउटकम पे फोकस करने के कारण उस एक्टिविटी को छोड़ दिया। अब दुनिया में तेरा जो सबसे पावरफुल वर्कशॉप है, जो मेरा थॉट्स एंड लाइफ मास्टरी था, बोले उसको फ्री ऑफ कॉस्ट करना शुरू कर दे या कम से कम पैसों में करना शुरू कर दे। और उन्होंने जब ये कहा तो एक लाइन बोली दोस्तों, वो लाइन मेरे जीने की फिलॉसफी और इस वर्कशॉप के पीछे की फिलॉसफी बन चुकी है और एक करोड़ से ज़्यादा लोगों को ये वर्कशॉप आज प्रभावित कर चुका है। लाइन है, ध्यान से सुनिएगा, When you support the world selflessly, the whole universe supports you endlessly. जब आप किसी को भी सेल्फलेसली, आज मैं ये प्रोग्राम डिलीवर कर रहा हूं, मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, मुझे सिर्फ कैमरा दिखाई दे रहा है, मुझे नहीं पता आप कौन हैं, मुझे नहीं पता आप कहां बैठे हैं, मुझे नहीं पता आपकी माली स्थिति क्या है, मुझे नहीं पता कौन मुझे किस इंटेंशन से देख रहा है। मुझे एक चीज पता है कि मुझे यहां बेस्ट देना है, that's it. When you support the world selflessly, जिसने भी सेल्फलेसली दुनिया के लिए कुछ काम किया उसे एंडलेसली ब्रह्मांड ने सपोर्ट किया। और एक नहीं, इसके लाखों करोड़ों एग्जाम्पल हैं दोस्तों। जीने की फिलॉसफी ये बना लीजिए, जिस ऑफिस में चले जाएं, जिस कंपनी में आप काम कर रहे हैं वहां आपके कारण बदलाव होना चाहिए। जिस ऑफिस में आप काम कर रहे हैं वहां आपके कारण ग्रोथ होनी चाहिए। जहां आप खड़े हो जाएं आपके कारण लोग बदलने चाहिए, आपके कारण चेहरों पे स्माइल आनी चाहिए। जहां आप खड़े हो जाएं, just because you are standing, nobody else is standing, you are not an ordinary person. आप में से कितने लोगों को लगता है कि आप ऑर्डिनरी है? लिख के बताएं कि हां मैं ऑर्डिनरी हूं। नहीं हो आप ordinary. And I will prove you in next 28 days that you are not an ordinary being. आप extraordinary हो यार, आप जबरदस्त हो, मैं जबरदस्त हूं। मेरे टीचर ने कहा Bhupendra, when you support the world selflessly, the whole universe supports you endlessly. मैंने ये सुना और इसे अपने जीवन का मकसद बना लिया और उन्होंने कहा तेरी सबसे प्रीमियम वर्कशॉप हो या तो फ्री या कम पैसे में शुरू कर दे। मैंने थॉट्स एंड लाइफ मास्टरी के दो दो दिन के बैचेस फ्री कर दिए जो पंद्रह हज़ार चार्ज करता था। उसके बाद कोविड आ गया। कोविड में मैंने मेरी law of attraction की वर्कशॉप बहुत ही कम पैसे में एक बैच किया पंद्रह दिन का। लेकिन पंद्रह दिन में मुझे लगा कि यार मैंने वो सब नहीं दिया जो मुझे आता था, क्योंकि वादा यह किया था गुरुजी से कि जो आता है, जो बेस्ट आता है वो सब सिखाऊंगा। एंड उसके बाद दोस्तों Magic OF Thinking Rich का बर्थ हुआ एक नवंबर 2020 में। और एक नवंबर 2020 से नॉन स्टॉप ये वर्कशॉप चली 30 नवंबर तक। बीच में तीन दिन दिवाली थी। पहला सीजन इसका 27 दिन का हुआ था और 27 दिन के उस सीजन में साढ़े छः लाख लोगों ने शिरकत की। बड़ा मज़ा आया, बहुत प्यारा फीडबैक मिला, लोगों का जीवन पूरी तरह से बदला और उनकी डिमांड पे फिर से second season, third, fourth, fifth and amazing, अब तक तो एक करोड़ से ज़्यादा लोगों तक मैं पहुंच चुका हूं। दोस्तों देखिए, छोटा सा प्रयत्न, छोटी सी सीख मैंने मेरे गुरु की मांगी और छोटी सी सीख ने मुझे एक करोड़ लोगों से कनेक्ट करवा दिया। मैंने सोच के नहीं किया था कि एक करोड़, जबकि हम जब शुरू कर रहे थे तो मेरी टीम कह रही थी सर आप क्यों कर रहे हो इसे, अट्ठाईस दिन कौन सुनेगा। लेकिन मेरे गुरु का आशीर्वाद था कि करना है, करना है तो करना है। गुरु ने कहा है, बीच में दिवाली भी थी, तीन दिन थे। दोस्तों जिंदगी बदलना चाहते हो तो मैं कोई गुरु नहीं हूं, मैं सिर्फ बोरोड नॉलेज मेरे गुरुओं से मैंने जो ली है वो नॉलेज आपके साथ शेयर करूंगा। हो सकता है ये नॉलेज आपने कई जगह से और सुनी हो, लेकिन हमारा प्रॉब्लम यह है हम जानते कई चीज़ें हैं, मानते नहीं हैं। हम समझते बहुत सारी चीज़ें हैं, उन्हें अपने जीवन में इंप्लीमेंट नहीं करते। थोड़ा सा ओपन माइंड से इस वर्कशॉप को प्लीज़ अटेंड कीजिएगा। तो मैं वापस से चाहूँगा कि आप अपने हाथ ऐसे करें and just drop, drop all your worries, all your judgments. आप यहां मुझे जज करने के लिए हैं या सीखने के लिए हैं? मुझे बताइए, are you here to जज मी और टू लर्न? आप कहेंगे सर मैं आपके पास हूं ताकि मैं सीख सकूं। Am I right और wrong? You are here to learn. आप यहां सीखने के लिए आए हैं और दोस्तों जो सीखने के लिए आया है उसे जज करने की जरूरत नहीं है। जो आपको अच्छा लगे ले जाइएगा, जो अच्छा ना लगे छोड़ जाइएगा। दोस्तों this workshop is magical. I am so sorry मैं अपनी वर्कशॉप के बारे में बात कर रहा हूँ इतना ज़्यादा, बट ये ज़रूरी है ताकि आप अट्ठाईस दिनों तक मेरे साथ रोज़ आएँ। और आज भी आपको जो मिलेगा वो खजाना बहुत सिंपल है, लेकिन वो आपके जीवन को पूरी तरह से बदल के रख देगा। So let's begin, let's begin. मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कितने पैसे आप कमाना चाहते हैं अगले तीन साल में, पाँच साल में, पंद्रह साल में? ओके, नीचे लिख के बताइए मुझे चैट विंडो पे। Can I have the chat on the screen team so that I can also see कितने रुपए आप कमाना चाहते हैं, मुझे बताइए। ओके, कितने ज़्यादा लोगों की लाइफ को आप बदलना चाहते हैं, लिख के बताएं फटाफट। चौदह हज़ार लोग इस समय इस प्रोग्राम को लाइव देख रहे हैं। Thank you so much everybody, क्योंकि ये प्रोग्राम you know हमारे यूट्यूब चैनल CoachBSR पे भी लाइव हो रहा है, साधना गोल्ड पे भी लाइव हो रहा है, ये प्रोग्राम हमारे फेसबुक पेज पे भी लाइव हो रहा है, हमारे दूसरे चैनल सुपरस्टार BSR पे भी लाइव हो रहा है। सो मल्टीपल प्लेसेस पे सब कुछ मिला के चौदह पंद्रह हज़ार से ज़्यादा लोग इस समय लाइव हमारे साथ कनेक्टेड हैं। एंड यस, I am ready. And many people are saying, okay, 10,000 people, 10 lakh people, 1 lakh people, awesome. इतने सारे लोगों को आप प्रभावित करना चाहते हो। 5 करोड़, ओके, 100 करोड़ लोगों को, 3 करोड़, ओके, ग्रेट, इतना पैसा आप कमाना चाहते हो। ओके, कोई कोई कह रहा है मुझे तो 1 मिलियन, 1 ट्रिलियन, 50 करोड़, 500 करोड़, 5000 करोड़, 2 करोड़, ओके, इतना पैसा आपको कमाना है। अब मैं आपसे पूछता हूं, अगर यही सवाल मैंने लाखों करोड़ों अरबों लोगों से, जितने लोगों से मैं मिला उनसे सबसे पूछा, उनके जवाब क्या होंगे? आप बोलोगे उनके जवाब भी यही होंगे। अब मैं दूसरी चीज आपसे पूछता हूं, अगर मैं इन्हीं लोगों से यही सवाल 100 साल पहले पूछता, मतलब मान लीजिए 100 साल पहले लोग रहते या आपके पूर्वजों से पूछता, वो क्या जवाब देते? वो भी कहते हमें बहुत पैसा कमाना है, करोड़ों रुपए कमाना है। उनके पूर्वजों से पूछता वो क्या कहते? वो भी कहते। दोस्तों, जब हर आदमी इतना रिच बनना चाहता है तो वो भी 400, 500, हजार सालों से हमारी पीढ़ी दर पीढ़ी हम गरीब क्यों हैं? कई लोग, कई लोग हम पीढ़ी दर पीढ़ी स्ट्रगल क्यों कर रहे हैं? कभी कुछ सोचा है कि क्यों किसी इंसान को बहुत ज्यादा पैसा मिल जाता है, वो भी कभी-कभी कम एफर्ट्स में, और कोई इंसान जिंदगी भर पीढ़ियों तक भयंकर हार्डवर्क करता रहता है फिर भी नहीं मिलता? क्या रीजन है? क्या रीजन है कि इतना डिफरेंस है? क्या रीजन है? I really want to know that. आप बताइए मुझे क्या रीजन होगा? क्या रीजन है कि कोई आदमी कम एफर्ट भी लेता है लेकिन कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट, डायरेक्टर मिल जाता है, और कोई आदमी उसी कंपनी में सबसे ज्यादा समय बिताता है, सबसे ज्यादा ईमानदारी से काम करता है, सबसे ज्यादा मेहनती होता है, सबसे ज्यादा टेक्निकल होता है, सबसे ज्यादा नॉलेजेबल होता है, उसके बाद भी वो एक लेवल के ऊपर नहीं ग्रो कर पाता? Why so much? क्यों ऐसा होता है कि आप जिससे मिले उससे मिले? क्यों ऐसा होता है कि आप इस समय मुझे ही सुन रहे हो जबकि इंटरनेट पर करोड़ों वीडियोस अवेलेबल होंगे? क्या रीजन है कि कभी-कभी जिंदगी में जो चाहते हैं तुरंत हो जाता है और कभी-कभी कुछ चीज चाहते हैं, लगातार चाहते हैं, फिर भी नहीं हो पाता? दोस्तों, क्या रीजन है कि कभी तो ऐसा हुआ कि जिस चीज से आपको डर लग रहा था वही हो गया, आप डर रहे थे अरे भगवान ये ना हो जाए मेरी जिंदगी में, और वही आ गया आपकी जिंदगी में। और कभी-कभी आप जिस चीज को नहीं चाहते थे वो अचानक से आपके पास आ गई। दोस्तों, ये विद्या क्या है? ये ऐसा क्यों होता है? क्यों इतनी डिस्पैरिटी है? क्यों इतना ज्यादा you know, ऊंच नीच है? किसी के पास बिल्कुल पैसा नहीं, किसी के पास सब कुछ, कोई अपना जिंदगी भर में घर नहीं चला पा रहा, कोई आदमी दुनिया चला रहा है, हजारों लोगों को रोजगार दे रहा है, हजारों लोगों के माता पिता को तीर्थ यात्रा पे ले जा रहा है, हजारों लोगों को कार दे रहा है, घर दे रहा है। कैसे कैसे कोई इंसान पूरी दुनिया चलाने की सोच लेता है? कैसे कोई इंसान पूरी दुनिया जीतने की सोच लेता है? और 90% लोग ये नहीं सोच पाते कि 3 महीने बाद बच्चे की स्कूल की फीस कैसे भरेंगे। दोस्तों, ये सारे सवाल बहुत ही बेसिक सवाल हैं, लेकिन ये बेसिक सवाल आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज हम इस Magic OF Thinking Rich में शुरू करेंगे ये पावरफुल क्वेश्चनिंग, जिससे कि हम में से हर एक इंसान, can I have the change the screen and bring my board please here, okay, हम में से हर एक इंसान ये देखेगा, सोचेगा और समझेगा कि Magic OF Thinking Rich क्या है। दोस्तों, I really want to ask you one small question, okay. Question ये है कि do you really, do you really, really and seriously Seriously want to change your life? How many of you are super serious? Super serious नहीं, सुपर सिंसियर। आप कहोगे यस I am sincere. अब मुझे ये बताइए, अगर आप सुपर सिंसियर हैं तो जो आप करते आए हैं वो ही करते रहे तो कितना परसेंट चांस है कि जिंदगी बहुत ज्यादा बदल जाएगी? नहीं नहीं, मेरी तो चांस है, भागूंगा, चलूंगा, सब कुछ करूंगा, जिंदगी पूरी बदल जाएगी। बिल्कुल भागने दौड़ने से जिंदगी बदलती है, लेकिन कितने लोगों की बदलती है भागने दौड़ने से जिंदगी? How many people really change so much? I want to tell you, बहुत कम। दोस्तों पता है कितना डिफरेंस है इस दुनिया में? वन परसेंट लोगों के पास निन्यानवे परसेंट, नाइंटी नाइन परसेंट वेल्थ है एंड नाइंटी नाइन परसेंट लोगों के पास सिर्फ वन परसेंट है। जबकि ये नाइंटी नाइन परसेंट सभी लोग रिच बनना चाहते हैं, ये नाइंटी नाइन परसेंट लोग सभी लोग बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं। Then why so much of difference? बस इसी को हमें डीकोड करना है और इसी के बारे में हम पूरे Magic OF Thinking Rich में बात करेंगे। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले छोटे-छोटे तीन चार अनाउंसमेंट कर देता हूं। दोस्तों पहली चीज, इस चैनल पे आप आए हैं, रोज शाम को इसी चैनल पे ये लाइव होगा आठ बजे से लेके साढ़े नौ बजे तक। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये मैजिकल प्रोग्राम है दोस्तों, आज एंटरटेनमेंट बहुत बिक रहा है, लेकिन प्रॉब्लम यह है नाइन्टी परसेंट चीज़ें जो आपको टीवी पे दिखाई जा रही है, I am not kidding, ninety percent चीज़ें जो आपको टीवी पे दिखाई जा रही है, नाइन्टी परसेंट आपके लिए गार्बेज है। आपकी ग्रोथ बनाने वाली जो चीज़ें हैं ना, वो बहुत कम है अवेलेबल हैं, और हैं तो उसको लोग नहीं फैला रहे। दोस्तों आज अगर भारत को विश्व गुरु बनाना चाहते हो, अगर आज चाहते हो कि आपकी जिंदगी को आप बदल दें, तो मेरा ये गोल्डन स्टेटमेंट याद रखना, टेक्निकल एजुकेशन, एंटरटेनमेंट, ये सभी आपको जीवन जीने के लिए ठीक-ठाक तरीके से जीवन जीने के लिए प्रेरित करेगा। टेक्निकल एजुकेशन आपको घर चलाने के लिए पैसा ला के देगी, एंटरटेनमेंट थोड़ा बहुत आपको हंसा लेगा, लेकिन I really want to tell you, self education जो है वो आपको वो ताकत देगी जिससे कि आप दुनिया चला सकते हो। अगर बात अच्छी लगी तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए yes sir I believe in this. Self education से आप दुनिया चला सकते हो। सेल्फ एजुकेशन से you can really do so much. और ये आज सेल्फ एजुकेशन की बात कर रहे हैं, तो मेरे साथ एक सेंटेंस दोहराइएगा, एक छोटा सा सेंटेंस है और इस सेंटेंस को जब हम दोहराएंगे तो बड़ा मजा आएगा। मेरे साथ बोलिए, happiness is my top most priority. मेरे साथ बोलिए, हैप्पीनेस ही मेरी सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। अगले अट्ठाईस दिन मैं खुश रहूंगा चाहे कुछ हो जाए। बोलिए मेरे साथ, हैप्पीनेस मेरी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है। अगले अट्ठाईस दिन मेरे चेहरे पे हंसी रहेगी, मैं खुश रहूंगा हर हाल हर काल में। Can we say that? कितने लोग इस चीज को कर सकते हैं? Come on, I really want to know that. कितने लोग कर सकते हैं, कह सकते हैं, राइट? प्रायोरिटी बना दीजिए हैप्पीनेस को, क्योंकि अल्टीमेटली जो आप चाहेंगे उसका रिजल्ट होगा हैप्पीनेस। आपको कार चाहिए बड़ी, बड़ी कार आने के बाद क्या होगा? हैप्पीनेस। बहुत पैसा चाहिए, उसके बाद क्या होगा? Happiness. Let's make happiness our priority. But the problem is हमारी जिंदगी कैसी हो गई है, देखते हैं।
अरे यार ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूं, अरे यार फिर से उसी ऑफिस में जाना, आज फिर उठना, शिट यार उसी बॉस की शक्ल देखनी, आई हेट हिम यार, I don't like him, I don't want to go there यार, चल कोई बात नहीं उठ जाते हैं, ठीक है। अच्छा उदास चेहरे से ट्रैवल करते करते ऑफिस पहुंच गए। अरे यही बॉस यार, ये बॉस बॉस बुला रहा है, बॉस क्यों बुला रहा है यार, इसको क्या प्रॉब्लम है? You know हम कंप्लेन करते हैं सुबह उठने से लेके शाम को सोने तक। कभी सूरज बहुत तेज है, गर्मी बहुत ज्यादा है, कभी अरे एसी बहुत ठंडा हो गया है, कभी यार पैसे कम आए हैं, कभी ओ my God रास्ता बहुत लंबा है, कभी ट्रैफिक जाम की कंप्लेन, कभी दोस्तों की कंप्लेन, तो कभी घर वालों की कंप्लेन, कभी किसी की कंप्लेन, कभी किसी की कंप्लेन। अब दोस्तों मेरे साथ बोलिए, कंप्लेनर्स कैन नॉट क्रिएट। क्या कंप्लेन जो करता है वो कभी क्रिएट नहीं कर सकता। एंड दूसरा statement, creators never complain. Wow, मेरी टीम मुझे बता रही है और स्क्रीन पे मुझे दिखाई दे रहा है पंद्रह हजार से ज्यादा लोग हमारे साथ इस समय CoachBSR चैनल पे कनेक्टेड है। Thank you so much once again दोस्तों, एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक बार कर्ण भगवान श्री कृष्ण के पास गए, उनकी जब डेथ हो गई, स्वर्ग में वो गए, तो भगवान श्री कृष्ण के पास गए और श्री कृष्ण से उन्होंने पूछा, भगवान मुझे ये बताइए, क्या ये मेरा दोष था कि मेरे पैदा होते ही मेरी मां ने मुझे छोड़ दिया? क्या ये मेरा दोष था कि जब मैं you know कौरवों के पास गया और द्रोणाचार्य जी के पास गया तो उन्होंने मुझे सिखाने से मना कर दिया क्योंकि उन्होंने मुझे क्षत्रिय नहीं माना? क्या ये मेरा दोष था कि पांडवों और कौरवों की सभा में मेरी बेइज्जती हुई और मुझे सूत पुत्र कहा गया? क्या ये मेरा दोष था कि भगवान परशुराम ने मुझे शिक्षा तो दी लेकिन बाद में श्राप भी दे दिया कि भैया जिस समय तेरी इस शिक्षा की जरूरत तुझे सबसे ज्यादा होगी तू इसे भूल जाएगा? क्या ये मेरा दोष था कि किसी दिन मेरी तीर मैं कहीं और चला रहा था, बीच में कोई गाय आ गई और वो मर गई और मुझे मुझे गो हत्या का पाप लगा? क्या ये मेरे दोष थे सारे भगवान? तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा, भाई तेरी जिंदगी तो फिर भी बहुत अच्छी थी, सोच मेरे बारे में, मैं तो जेल में पैदा हुआ, मैं जेल में पैदा हुआ और जेल में पैदा होने के पहले ही मेरा मामा मुझे मारने के सारे षड्यंत्र बना रहा था। उसके बाद मैं जब छोटा बच्चा था तो सारे राक्षसों ने मुझे अटैक कर करके मारने की कोशिश की। जब तू धनुर्विद्या वगैरह युद्ध वगैरह सीख रहा था और तेरा यश गान हो रहा था, उस समय मैं सिर्फ गायें चरा रहा था। तू जिस समय पढ़ लिख के गुरुकुल से बाहर निकल चुका था उस समय तक तो मुझे कोई गुरु भी नहीं मिला था, उस समय तक तो मैं बहुत ज्यादा you know इधर उधर भटक रहा था। और मैं जब तेरी उम्र में तू जब सीख गया सब चीजें, तब मुझे गुरु संदीपन के आश्रम में जाने का मौका मिला।
तो मेरे बारे में तो सोच कि मुझे अपने गांव वाले बच्चों को या सबकी रक्षा करने के लिए द्वारका कहीं समुद्र किनारे अपना गांव छोड़ के वहां, और लोगों ने कहा यह तो भगोड़ा है। मैं तो उस इंसान से, उस स्त्री से शादी भी नहीं कर पाया जिससे मैं प्यार करता था। मुझे तो सारी शादियां राजनीतिक कारणों से या धार्मिक कारणों से करनी पड़ी, जबकि राधा रानी से तो मैं शादी नहीं कर पाया। बोला भाई सुन, कंप्लेन करने के लिए सभी की लाइफ में सब कुछ है। कर्ण बोला लेकिन है ना, मैंने दुर्योधन ने मुझे सब कुछ दिया तो मैंने दुर्योधन का साथ दिया, उसमें मैंने गलत क्या किया, बाकी सबने मुझे नकारा। बोले ये सब मेरे साथ होते हुए भी कर्ण भाई मैंने हमेशा सच्चाई का और धर्म का साथ दिया। दोस्तों ये समझ लीजिए कि आपकी लाइफ में बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे चैलेंजेस हैं। श्री कृष्ण कहते हैं कि हर किसी की लाइफ में चैलेंजेस आएंगे, चाहे वो श्री कृष्ण हो चाहे भगवान राम हो, वो ही आपके कैरेक्टर की सबसे बड़ी परीक्षा है। इस समय दोस्तों धन का प्रॉब्लम है ना, तो मेरे साथ सभी लोग दोहराइए। कितने लोग हैं जिनको लाइफ में धन का प्रॉब्लम है? अगर धन का प्रॉब्लम है तो मेरे साथ दोहराइए। बहुत ही सिंपल सी चीज, पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। Can you just say that? मेरे पास बार बार आता है, हर बार आता है, नए नए तरीकों से आता है, मुझे ढूंढ ढूंढ के आता है। जब मैं सोता हूं तब भी आता है, जब मैं जागता हूं तब भी आता है, नए नए तरीकों से आता है, जरूरत के समय तो और ज्यादा आता है, जब जाता है तो मल्टीप्लाई होके आता है। पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। वापस से इस वीडियो को सुनिएगा, ठीक है? वापस से मैं बोलता हूं, पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, मेरे पास बार बार आता है, घूम घूम के आता है, नए नए तरीकों से आता है। जब मैं सोता हूं तब भी आता है, जब मैं जागता हूं तब भी आता है, दिन में भी आता है, रात में भी आता है। अब कई लोगों को यह हजम नहीं हो रहा होगा, ओ my God, how can I say that, मेरे पास तो नहीं आ रहा है। दोस्तों क्योंकि आपका फोकस पता है किस पे है? कमी पे। मेरे पास कम है, मेरे पास कम है, मेरे पास नहीं है, मेरे पास नहीं है, अरे पैसा चला ना जाए, अरे पैसा छूट ना जाए, अरे पैसा गया, अरे पैसा कहां से आएगा, बहुत मुश्किल है, बहुत डिफिकल्ट है, बहुत चैलेंजिंग है, पैसा आसानी से नहीं आता, पैसा ही सारे मुसीबत की जड़ है, पैसा ही प्रॉब्लम है। वो पैसा, वो जिसके पास पैसा उसी की पूछ है, मेरी तो पहुंच ही नहीं है, जिसके पास पैसा है उसी का सम्मान है, मेरा तो सम्मान ही नहीं है, पैसा मेरे पास है ही नहीं, पैसा आएगा कैसे, पैसा तो बहुत मुश्किल से आता है, पैसा डिफिकल्टी से आता है। आप इतनी कंप्लेन पैसे के बारे में कर रहे हो, जस्ट इमेजिन कीजिए आप मेरे बारे में इतनी कंप्लेन कर रहे हो। Do you really think I would love to come to you? मैं आपके बारे में इतनी कंप्लेन कर रहा हूं, आपको लगता है आप मेरे पास चल के आओगे? मैं आपको दूर से ही कहूं बहुत बुरा दिखता है, बहुत बेकार दिखता है, अरे यही प्रॉब्लम है, यही प्रॉब्लम की जड़ है, यही डिफिकल्ट है, यही चैलेंजिंग है, इसके आते ही झगड़े होते हैं। ऐसा मैं आपके बारे में सोचूं तो आपको लगता है कि आप मेरे पास आओगे? नेवर, नेवर। अब इतनी कंप्लेन के बाद आपको लगता है पैसा आपके पास आएगा? हर रोज मैंने देखा 90% लोगों को जब वो स्कूटर साइकिल पे जाते हैं, काश मेरे पास बीएमडब्ल्यू होती, लेकिन पैसा ही नहीं है। इसकी जगह कहना है वाओ, मेरी साइकिल अब बीएमडब्ल्यू में बदल रही है धीरे धीरे। आप कहोगे how can I do that? दोस्तों 28 दिन मेरे साथ जुड़े हुए रहे, आप ये नहीं कर पाएंगे। पता है क्यों? क्योंकि हमारी जिंदगी में मैं आपको बताना चाहूंगा, एक बच्चा जब 18 साल का होता है ना, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, ऐसे ही नहीं बात कर रहा हूं, बहुत एक्सपीरियंस के साथ बात कर रहा हूं। 2005-6 में मैं पूना गया था और 6 के एंड में पूना गया, 7 में मैंने ऐसे ही ये सब चीजें सुनना शुरू किया और जब मैंने ऐसे ही ये चीजें सुनना शुरू किया, धीरे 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 मेरे जहन में आने लगी ये चीजें। मैंने इन चीजों को एक्सपेरिमेंट किया, एक एक चीज मैंने अपनी जिंदगी में आजमाई। नहीं तो दोस्तों 1200 रुपए महीना कमाने वाला एक इंसान था, छोटा सा, और मुझे कुछ नहीं आता था, न मेरे पास बोलने की कला थी, न मैं इंग्लिश बोल पाता था, न लोगों से कनेक्ट कर पाता था, न स्माइल आती थी, न कपड़े पहनने का तरीका था, न लोगों से मिलने जुलने का तरीका था। लेकिन ये सारी विद्या ने दोस्तों सब कुछ दिया, बड़े से बड़े लोगों के साथ आज उठने बैठने का मौका। एंड ये छोटी सी चीज आपको लग सकती है, अरे दोहराने से पैसा थोड़ी आएगा, ये प्रैक्टिकल थोड़ी है, है ना। प्रैक्टिकल क्या है? शेयर मार्केट की नॉलेज लो, शेयर मार्केट में डालो और वहां से आओ। दोस्तों हजारों लोग ये कहते हैं शेयर मार्केट में सिर्फ 2 से 5% लोग पैसा कमा रहे हैं, 95% पैसा दे के आ रहे हैं, लुटा के आ रहे हैं, खो के आ रहे हैं। क्यों नहीं आ रहा उनके पास पैसा? आप कहोगे सर पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, मेरे पास बार बार आता है, ये बोलने से पैसा आ जाएगा? मैं कहता हूं बार बार ये कंप्लेन करने से पैसा नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, बहुत प्रॉब्लम है, बहुत प्रॉब्लम है, ये करने से आ रहा है तो बताओ नहीं आ रहा ना। अब ये जो है कंप्लेन वाला, आप ये 15 साल, 20 साल, 25 साल से ऐसे ही है। 20 साल आपने इस स्ट्रैटेजी को अपना के देख लिया, नहीं आया ना। अब मेरी वाली स्ट्रैटेजी को एक साल अपना के देख लो यार, क्या फर्क पड़ता है। एक साल कोई हर्ज है, कोई लॉस है? एक बार अपनी पीठ थपथपा दीजिए, राइट हैंड अपर कीजिए, पीठ पे रखिए और बोल दीजिए शाबाश। आप मुझे सुन रहे हैं उसके लिए दिल से धन्यवाद वंस अगेन दोस्तों, थैंक यू सो मच। दोस्तों ना सिर्फ इस प्रोग्राम में, जब हम ये प्रोग्राम करते हैं तो 6 तारीख से मैं, मैं जो शाम को सिखाता हूं उसको इंप्लीमेंट करवाने के लिए रोज सुबह 6 बजे से 7 बजे तक 6 तारीख से मैं आपके साथ मेरा मैजिकल मॉर्निंग करके प्रोग्राम भी लेके आऊंगा, वो भी आपके लिए फ्री होगा। ये पूरा महीना मेरा सेवा का है। इस महीने में कुछ नहीं कमा रहा, इस महीने में सिर्फ सेवा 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 करना है। The reason is very simple, when you support the world selflessly the whole universe supports you endlessly. इस लाइन को अपने जहन में बसा दीजिए। जहां काम करें पावर के साथ करें, जिससे मिलें ऐसे मिलें कि यार उस इंसान की हेल्प करनी है। जब मैं किसी को सेल करने भी जाता हूं तो मैं सेल नहीं करता, मैं हमेशा देखता हूं उसका प्रॉब्लम क्या है, क्या मैं उसके प्रॉब्लम को दूर कर सकता हूं। अगर कर सकता हूं तो उसे सीना ठोक के कहता हूं ये प्रॉब्लम दूर करूंगा, ऐसे करूंगा, इतना पैसा लूंगा, और वो इंसान की प्रॉब्लम दूर हो जाए तो बस मुझे मजा आ जाता है। और पैसा तो मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, मेरे पास हर बार आता है, बार बार आता है, नए नए तरीकों से आता है, हर बार सोते हुए आता है, उठते हुए आता है। तो मैं आपको बता रहा था, ये 28 दिन का प्रोग्राम, मैजिकल प्रोग्राम, और आप सभी के लिए ये प्रोग्राम है। And thank, thank you once again पहले दिन प्रेम देने के लिए। दोस्तों हम बहुत सारी चीज़ें इस प्रोग्राम में सीखेंगे, लेकिन सबसे पहली चीज़ आज पहले दिन सीख लेते हैं। आज के बाद कंप्लेन नहीं करेंगे, क्योंकि complainers never create, creators never ever complain. So आज से बदलते हैं थोड़ा सा। How many of you are ready to change? कितने लोग बदलना चाहते हैं? Are you sure? अगर आप बदलना चाहते हैं तो मैं आपको एक बहुत ही प्यारा स्टेटमेंट यहां पे लिख के दूंगा, and that statement is very simple. Statement है कि देखिए, स्टेटमेंट है कि when you choose, when you choose the right things, जब आप सही चीजों को चूज करने लगते हैं तो आपकी जिंदगी में सही चीजें होने लगती है। वापस बताइए क्या बोला मैंने? When you choose the right things, when you choose the right things, आपके साथ राइट चीजें होने लगती है। अब देखिए इसको समझते हैं। मान लीजिए एक बड़ा सा यहां पेड़ है, है ना, मुझे अच्छी सी ड्राइंग नहीं आती, और इसके नीचे ये जड़ें हैं, ये इसका ट्रंक है, यहां पे बहुत सारे फ्रूट्स लगे हुए हैं, बहुत सारे फ्रूट्स लगे हुए हैं। अब मैं दिन रात सोचूं मेरे फ्रूट्स you know बहुत ज़बरदस्त हो जाएं, मेरे फ्रूट्स बहुत लाल हो जाएं, मेरे फ्रूट्स बहुत मीठे हो जाएं, मेरे फ्रूट बहुत हाई क्वालिटी के हो जाएं। मुझे साफ साफ बताइए, what should I choose to focus on? Should I focus on fruits या should I focus on roots? कहां फोकस करूं, रूट्स पे फोकस करूं या फ्रूट्स पे फोकस करूं? टेल मी फास्ट, कहां फोकस करूं? आप कहोगे सर सीधी सी बात है, रूट्स पे फोकस करो, क्योंकि roots, roots brings fruits, roots bring fruits, correct और नॉट? कितने लोगों को समझ में आ रहा है? बिल्कुल सिंपल सी चीज है। ये आपने सुना भी होगा, कई जगह सुना होगा, बार बार सुना होगा, नए नए तरीकों से सुना होगा, लेकिन प्रॉब्लम यह है फिर भी हम कहते हैं यार पैसा कहां से आएगा? अरे यार पैसा जिस चीज से आएगा उस पर फोकस करना है। एम आई राइट और रॉन्ग? पैसा अगर आपके पास बोलने की कला से आता है, जो मेरे पास आता है, तो मुझे बोलने की कला पे फोकस करना है। पैसा कौन से चीज से? आप ऑफिस जाते हैं और ऑफिस में ढंग से दिल लगा के काम करने से पैसा आएगा, तो you need to focus on that. But आप जाके ऑफिस पॉलिटिक्स में घुस जाते हो, अरे तेरे को पता है उसका पैकेज इतना बढ़ गया, अरे उसका पैकेज इतना बढ़ गया, उसका पैकेज कैसे बढ़ गया, अरे वो तो बॉस का चापलूस है इसलिए उसके पास पैकेज बढ़ गया। माय गुडनेस, ओ हो हो, अच्छा अच्छा वो क्या कर रहा है आजकल, अरे उसकी शादी हुई, अरे वो किसके साथ भागा, अरे वो किसके साथ भागी, अरे उसने क्या कर दिया, अरे वो तो बॉस के कैबिन में 3 बार चला गया, अरे तेरे को पता है आजकल वो ये कोर्स कर रहा है। अरे दूसरे की थाली में झांकना छोड़े ना यार। तुम्हारा रिलेटिव क्या कर रहा है, तुम्हारा पड़ोसी क्या कर रहा है, तुम्हारा दोस्त क्या कर रहा है, किसने कैसे कपड़े पहने हैं, किसने कौन सी गाड़ी खरीदी, कौन सा ब्रेसलेट किसी ने पहना, कैसी you know घड़ी किसी ने पहनी, कौन कौन सी जगह घूमने गया। Don't focus on that. दोस्तों एक बार गुरु द्रोण सभी लोगों को सिखा रहे थे और सिखाते सिखाते शाम हो गई। शाम को छह सात बजे you know समापन हुआ क्लासेस का, और समापन होने के बाद सभी लोग सो गए। अगले दिन सुबह चार बजे अर्जुन को आवाज आई, साई साई। अर्जुन ने कहा यह क्या हो रहा है? अर्जुन उठा और उसने देखा तो देखा कि गुरु द्रोण अपने बेटे अश्वत्थामा को कुछ सिखा रहे थे। एंड गुरु द्रोण, अर्जुन ने कहा यार ये कौन सी विद्या है जो गुरुदेव सिर्फ अपने बेटे को सिखा रहे हैं? अर्जुन ने उसको ध्यान से देखना चाहा, अर्जुन को समझ में तो नहीं आया, लेकिन अर्जुन ने कहा, एक प्रण ले लिया अर्जुन ने कि सबसे बेस्ट धनुर्धर तो मैं ही बनूंगा, दुनिया का सबसे बेस्ट तो सिर्फ मैं ही बनूंगा। अर्जुन ने यह प्रण ले लिया। अगले दिन शाम को पांच छह बजे गुरुकुल खत्म हुआ, सभी लोग खाना वाना खाए और खाना वाना खाने के बाद रात को बारह बजे गुरु द्रोण की आंख खुली। साए साए कुछ तो आवाजें आ रही थी। गुरु द्रोण बाहर निकले तो देखा अरे कोई तो प्रैक्टिस कर रहा है। कौन प्रैक्टिस कर रहा है ये आधी रात को कौन प्रैक्टिस कर रहा है? देखा तो अर्जुन। बोला बेटा तू सो क्यों नहीं रहा, प्रैक्टिस क्यों कर रहा है? अर्जुन ने कहा गुरुदेव बिकॉज मुझे दुनिया में नंबर वन बनना है। दोस्तों स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि आपका लक्ष्य दुनिया में सिर्फ नंबर वन बनने का होना चाहिए। जिस भी फील्ड में आप हो, या तो आपका लक्ष्य नंबर वन बनने का होना चाहिए या फिर आपका लक्ष्य दुनिया के बाहर भी नंबर वन बनने का होना चाहिए, लेकिन दुनिया के बाद की चीजें आप सोच नहीं पाओगे। इसलिए जो फील्ड में आप हो उसमें आपका लक्ष्य नंबर वन होना चाहिए। लेकिन हम नंबर वन बने कैसे? हम नंबर वन बन नहीं पाएंगे क्योंकि हम रूट्स पे फोकस नहीं कर रहे। We are not focusing on roots. हम लोग फोकस कर रहे हैं दूसरा कैसे बनेगा। अरे आज मोदी जी ने क्या कर दिया, अरे आज गांधी जी ने क्या कर दिया, राहुल गांधी जी ने, अरे ये खेल वालों ने क्या कर दिया, आज जंतर मंतर पे क्या हो रहा है, आज ये वहां क्या हो रहा है, अच्छा ट्रेन हादसा हो गया, इतने लोग मर गए, दिन भर उसी की चर्चा। दोस्तों मेरे साथ बोलिए, whatever you focus on expands. जिस चीज पे आप फोकस करते हैं वही आपकी जिंदगी में बढ़ जाती है। और अगले अट्ठाईस दिन मैं आपको डिटेल में सिखाऊंगा law of attraction क्या होता है, सबकॉन्शियस माइंड क्या होता है, क्योंकि ये जो रूट्स है ना ये सारी आपके सबकॉन्शियस माइंड में है। कॉन्शियस माइंड इंपॉर्टेंट है, टेन परसेंट पावरफुल होता है, लेकिन नब्बे प्रतिशत पावर आपके सबकॉन्शियस माइंड की होती है। और ये सबकॉन्शियस माइंड के बारे में हम लोग डिटेल में सीखेंगे, समझेंगे अगले कुछ दिनों में। दोस्तों मेरे साथ बोलिए, I am ready to give my energy for twenty eight days. अट्ठाईस दिन मैं रोज इसे अटेंड करूंगा, ऐसा प्रण ले लीजिए। आप खाना छोड़ दीजिएगा, लेकिन ये डेढ़ घंटा आपका माइंड को खाना दे दिया ना। जिंदगी भर हम पेट को खाना देते हैं, दिन में तीन तीन बार पेट को खाना देते हैं, सुबह नाश्ता, दिन में लंच, फिर डिनर, फिर दिन भर में चाय कॉफी दो तीन बार, नारियल पानी, ये वो, पता नहीं हजारों चीजें हम खा लेते हैं दिन भर में।
मैं पूछता हूं दोस्तों, पेट को खाना आप रोज देते हो, अपने माइंड को खाना कब कब देते हो? पेट को सारे काम छोड़ के एक घंटा रोज घर में एक इंसान दिन रात रोटी बनाने में लगा हुआ है, आपके लिए सब्जी काटने में लगा हुआ है, कोई रायता बना रहा है, कोई दही बना रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है, और धीरे धीरे एक दो इंसानों की पूरी एनर्जी हर घर में दिन रात सिर्फ पेट के लिए लग रही है। मैं कहता हूं दोस्तों, ये जो गर्दन के नीचे वाला हिस्सा है ना, इसको फीड करोगे, इसके ऊपर खर्चा करोगे तो ज़िंदगी में कभी बड़े नहीं बन पाओगे। अपने माइंड को खाना देने की शुरुआत कर दीजिए। भूखा नहीं रह सकते, पेट को तो खाना देना ही है, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है, लेकिन पेट से ज़्यादा माइंड को खाना, and it is the root. अब यही रूट्स की हम बात कर रहे हैं, माइंड को खाना देने वाले रूट्स की हम बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, सबकॉन्शियस माइंड ये हमारा शत्रु है, ये हमारा दोस्त भी है। नब्बे प्रतिशत लोगों के साथ हमारा subconscious mind as an enemy act कर रहा है, एज एन एनिमी एक्ट कर रहा है। मैं आपको उदाहरण देता हूं। आप जहां पे भी दिन भर जो बहुत सारे काम करते हैं, आप थिंक अबाउट दिस, आपकी चॉइसेस कैसी होती है। इसी सिटी में जहां आज मुझे फोन आया, हैदर अली करके एक पर्सन है हमारे होम टाउन से, उनका फोन आया, सर बहुत कर्जे में हूँ, चालीस लाख रुपए के कर्जे में हूँ सर, बहुत ही मुश्किल हालात में हूँ सर, समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ सर, एक डेढ़ साल से इनकम का कोई सोर्स नहीं है, and I don't know what to do. मैंने कहा हैदर रिलैक्स, सिर्फ चालीस लाख का लोन है यार। बोले सिर्फ नहीं है सर, मैंने मेरे घर वालों ने कभी चार लाख का भी लोन नहीं देखा, तो मेरे लिए चालीस लाख बहुत बड़ी रकम है। मैंने कहा गाड़ी उठा, सिटी में घूम के आ तीन चार किलोमीटर के दायरे में, और तीन चार किलोमीटर के दायरे में तुझे बहुत सारी बिल्डिंग्स दिखेगी। तीन चार किलोमीटर के दायरे में मुझे बता कौन कौन से गोडाउन है, कौन सी शॉप्स है। उसने कहा सर मैं मेंटली अगर घूमूं अभी तो मुझे बहुत सारे अच्छे अच्छे बड़े बड़े लोग दिख रहे हैं। मैंने कहा सर बात बता, तीन चार किलोमीटर के दायरे में अगर तुझे एक हज़ार करोड़पति दिख सकते हैं इस सिटी में, जिस सिटी में तू रह रहा है, तो मुझे बता पूरे भारत में कितने करोड़पति होंगे? उसने कहा सर लाखों होंगे। मैंने कहा पूरी दुनिया में कितने होंगे? बोले सर करोड़ों होंगे। मैंने कहा आठ सौ करोड़ लोगों में अगर एक करोड़ लोग भी करोड़पति हैं तो कंपटीशन है ही नहीं मेरे भाई, कंपटीशन है ही नहीं। बस फोकस ऑन बिकमिंग करोड़पति, दैट्स इट। बोले सर हाँ। मैंने कहा तू रूट्स पे फोकस नहीं कर रहा, तू फ्रूट्स पे फोकस कर रहा है। पांच करोड़ कैसे आएगा, पचास लाख कैसे आएगा? मैंने कहा पचास लाख कैसे नहीं आएगा, तेरे को सबसे पहले फोकस करना है what are you suppose to do. जब तू रोज चिंता कर रहा है, मेरे साथ बोलिए, चिंता चिता के समान होती है, सभी ने सुनी है। चिंता किसके समान होती है? चिता के समान होती है चिंता। एंड जब चिंता चिता के समान है तो सब कुछ बदलने वाला है आपकी जिंदगी में चिंता करने के कारण। और पता है वो कैसे बदलेगा? नेगेटिव तरीके से।
लेकिन अगर वही आपने कहा यार ये 40 लाख का लोन है, मुझे पता है ये लोन है, अब मुझे इस लोन पे मैं हर बार सोचूं कैसे चुकाऊंगा, कैसे चुकाऊंगा, कैसे चुकाऊंगा, इसकी जगह मैं सोचूं 2 करोड़ कैसे कमाऊं, 2 करोड़ कैसे कमाऊं। मुझे बताइए what is the better quality thought. अब एक गोल्डन स्टेटमेंट मेरे साथ, quality of your thoughts is the quality of your life. आपके विचारों की जो क्वालिटी है ना, वो ही आपके जीवन की क्वालिटी है। और इसी के ऊपर मैंने एक पुस्तक लिखी है, master your thoughts master your life. दोस्तों ये magic of thinking rich programme चल रहा है, तो इसी के ऊपर भी मैंने एक किताब लिखी है the magic of thinking rich के नाम से। ये दोनों किताबें आप अमेजन डॉट कॉम से जाके खरीद सकते हैं। मास्टर योर थॉट्स का Hindi वर्जन है बदलें अपनी सोच तो बदलेगा जीवन। क्योंकि देखिए दोस्तों, आपने सुना ही होगा, आ, जब आप विचारों को बदल देंगे तो सब कुछ बदल जाएगा। नज़र को बदलोगे तो नज़ारे बदल जाएंगे। कश्तियों को बदलने की ज़रूरत नहीं दोस्तों, दिशाओं को बदलोगे तो किनारे बदल जाएंगे। अब दोस्तों चलिए अब वापस से बात करते हैं, what do you want in your life. मैं कहता हूं ये 28 दिन में आपको सारी रेसिपी दूंगा कि क्या क्या अट्रैक्ट करना है, अट्रैक्शन कैसे होता है, कितना पैसा चाहिए, अट्रैक्ट करने की पूरी रेसिपी बताऊंगा। गारंटी नहीं दे रहा कि आप में से हर आदमी के पास आ जाएगा, बट मैं हजारों ऐसे लोगों को जानता हूं जो इस चीज़ को फॉलो करते हैं एंड वो आ जाते हैं। लेकिन पहली पहली चीज़ हमें सिंपल सी समझनी है, मेरे साथ बोलिए, गार्बेज इन गार्बेज आउट। क्या? गार्बेज इन गार्बेज आउट। एक छोटी सी साइकिल को हम लोग समझते हैं। छोटी सी साइकिल है आईपीओ साइकिल, आईपीओ। ये मुझे पहले दिन सिखाया गया था जब मैंने कंप्यूटर कोर्स किया। कंप्यूटर कोर्स में मुझे कहा इनपुट डिवाइस होती है, फिर प्रोसेसिंग डिवाइस होती है और फिर आउटपुट डिवाइस होती है। मुझे सिखाया गया आपका कीबोर्ड और माउस इनपुट डिवाइस है। मुझे सिखाया गया सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि आपका सीपीयू वो आपकी प्रोसेसिंग डिवाइस है, और मुझे सिखाया गया मॉनिटर जो है वो आपका आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, तब दोस्तों मुझे ये बताइए, अगर मैंने इनपुट दिया ए तो आउटपुट पे क्या दिखाई देगा? आउटपुट पे आप कहोगे सर ए ही आएगा। अंदर प्रोसेस क्या होगा? प्रोसेस होगा 0 1 0 1 0 1 के फॉर्मेट में कुछ बाइनरी कोडिंग वगैरह होगी और उसके प्रोसेस जैसे भी वो करेगा दिखाएगा आउटपुट क्या, ए। Is that clear और नॉट? अब मुझे ये बताइए, दिन भर आपके लाइफ में चिंता का इनपुट है, दिन भर आपकी लाइफ में कंपैरिजन का इनपुट है, यार वो मुझसे बेटर कैसे हो गया, वो तो बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहा है, वो सिंगापुर जा रहा है, वो स्विट्जरलैंड जा रहा है, उसने बड़ा बंगला खरीद लिया, उसने बड़ी गाड़ी खरीद ली, वो ऐसा हो गया। कंपैरिजन का इनपुट है। दिन भर आपके अंदर अपने आप को थोड़ा छोटा, कभी-कभी हम अपने आप को कम समझते हैं, ओके, सो कॉन्फिडेंस लूज कर देते हैं, वी लूज कॉन्फिडेंस समटाइम्स। ठीक है, कभी-कभी हमारा सोच ये रहता है बस जितना मैं कमा रहा हूं, चालीस हजार कमा रहा हूं तो साठ आ जाए बस, साठ कमा रहा हूं तो अस्सी आ जाए बस। मतलब 90% percent of the time we think about just next step. हमारा इनपुट या तो ऑर्डिनरी है और या फिर नेगेटिव है।
दोस्तों 99% पीपल या तो ऑर्डिनरी इनपुट है या फिर नेगेटिव इनपुट है। ऑर्डिनरी या नेगेटिव, एंड वो चाहते हैं कि ये चेंज हो जाए, ये ए लिखा है लेकिन ये बी आ जाए। इज इट पॉसिबल? अरे भाई मैंने आम का बीज लगाया है और बबूल आ जाए, या आम का बीज लगाया है अंगूर आ जाए, कैसे आएगा भाई? बोए बीज बबूल का तो आम कहां से होए? इट्स नॉट पॉसिबल, राइट और रॉन्ग? अब आप कहोगे सर ये तो हमें पता है। दोस्तों पता है, लेकिन इसकी प्रैक्टिस नहीं है। हमें ये पता है लेकिन इसकी प्रैक्टिस नहीं है। और हर रोज मैं 28 दिन इसी प्रोग्राम में रोज रात को 8 से 9:30 बजे तक आपको ऐसी प्रैक्टिसेस बताऊंगा। आज पहला दिन है तो आपको ये छोटी सी चीजें समझाना जरूरी है कि क्या है ये, ये प्रोसेस है। अब मुझे ये बताइए, अगली चीज मैं आपसे पूछता हूं, ओके, आपको बहुत आगे बढ़ना है। लेट्स से आप अभी एक्स वाई जी पोजीशन पे हो, आप नाम, पैसा, property, you know, fame, whatever you want to create, आपको वो सारी चीजें क्रिएट करनी है, लेकिन आपकी अभी की पोजीशन ये है एक्स वाई जी, और आपको एक्स वाई जी इंटू थाउजेंड चाहिए। इस ये लेवल का आपका गोल है। ओके, इसको सिंपल शब्दों में देखें तो कोई बच्चा जो कि आज मान लीजिए आईएएस एग्जाम की तैयारी कर रहा है, प्रिपेयर कर रहा है, और उसका गोल है आईएएस बनना, तो what should be his process? इसको क्या करना चाहिए? इसको रोज सोचना चाहिए यार आईएएस तो बहुत मुश्किल से बना जाता है, बहुत डिफिकल्ट तरीके से बना जाता है, नहीं हो सकता, ये तो बहुत ही चैलेंजिंग चैलेंज चैलेंजिंग सिचुएशन है। क्या होना चाहिए मुझे ये बताइए। आप आप कहोगे यहां से यहां पहुंचने की एक प्रोसेस है, राइट? जैसे कि प्रोसेस को एक और सरल एग्जांपल से आपको समझाता हूं। चाय बनानी है तो क्या प्रोसेस है? आप कहोगे पानी उबालिए, उसमें अदरक डालिए या काली मिर्च डालिए, जो भी डालना है वो बाद में भी डाल सकते हैं, मैं थोड़ा कम बनाता हूँ इसलिए। चाय की पत्ती डाल दीजिए, उसके बाद क्या करोगे, दूध डाल दीजिए, शक्कर डाल दीजिए और ये मसाला वसाला डाल दीजिए, और फिर उसको जैसी आपको स्वाद चाहिए उसके हिसाब से उबाल के आप छान के पी लीजिए। करेक्ट? बिल्कुल सिंपल प्रोसेस है। अब मुझे बताइए, चाय बनाने की इस प्रोसेस में मैंने नमक डाल दिया थोड़ा, व्हाट वुड हैपन? चाय बेकार बनेगी। मैंने इसमें लाल मिर्ची डाल दी, क्या होगा? बहुत बेकार बनेगा। मैंने इसके अंदर बहुत ज़्यादा कचरा डाल दिया, क्या होगा? चाय बेकार बनेगी। मतलब सिंपल शब्दों में अगर चाय बनाने की प्रोसेस को फॉलो नहीं किया तो चाय कभी नहीं बनेगी। अगर आईएएस बनने की प्रोसेस को फॉलो नहीं किया, आईएएस कभी नहीं बनेगा। अगर आप ट्रेनर बनना चाहते हैं मेरी तरह, ट्रेनर बनने के प्रोसेस को फॉलो नहीं किया, ट्रेनर कभी नहीं बनेंगे। अगर आप बहुत बड़े बिजनेसमैन बनना चाहते हैं और आपने कभी बिजनेस शुरू ही नहीं किया, या किया तो बहुत छोटा सोच रहे हैं आप, तो कभी बड़ा बिजनेस नहीं बनेगा। अगर आप चाहते हैं कि बहुत बड़े ओलंपिक में एथलीट्स बने, तो उसी का प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा, एक कोच लेना पड़ेगा, उसके अंडर में बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, दिन रात पसीना बहाना पड़ेगा, you will have to think beyond your limits and आपको बहुत ज्यादा प्रोसेस के हिसाब से काम करना पड़ेगा। करेक्ट और not? If you don't follow the process you never get the results. अब ये आपको बताने के पीछे रीजन क्या है? 90% of us are not following the process. हम प्रोसेस फॉलो ही नहीं कर रहे और बिना प्रोसेस के हम रिजल्ट चाहते हैं। How is it possible? अब मैं आपको एक और छोटी सी चीज बताता हूं। मान लीजिए आपकी उम्र है 28 साल, आप 28 साल से कई सारी ऐसी चीजें कर रहे हैं जो प्रोसेस का हिस्सा नहीं है। 28 साल में मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। मान लीजिए एक लड़का 20 साल का है ना, 20 साल का होते होते वो टीवी पे कम से कम 25,000 से ज्यादा मर्डर देख चुका है। 20 साल का होते होते कम से कम वो 1000, 2000, 5000 से ज्यादा you know rapes या इस तरह के क्राइम देख चुका है जो कि उसे शायद नहीं देखने चाहिए। जब तक वो 25 साल का हो रहा है ना, तब तक उसने टीवी से, आसपास के एनवायरनमेंट से हजारों घंटे की नेगेटिव रिकॉर्डिंग अपने माइंड में सेव कर ली है, हजारों घंटे की। और फिर उसके पैटर्न बन जाते हैं, पैटर्न बन जाते हैं कि थोड़ा सा लॉस हुआ चिंता, थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ टेंशन, थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ गुस्सा, थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ बहुत ज्यादा नेगेटिविटी, थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ दूसरों को ब्लेम। ये पैटर्न्स हैं। और जब लाइफ के ये पैटर्न्स चल रहे हैं तो ये सारे पैटर्न्स आपको पैसा तो कम से कम नहीं कमाने देंगे या आगे भी नहीं बढ़ने देंगे। Now let me ask you this, how many of you really really want to break all these patterns? मैं चाहता हूं कि प्रॉब्लम आए, मैं एक मिनट के लिए सवाल पूछता हूं। रतन टाटा साहब, ओके, एक मिनट के लिए एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए उनके जीवन में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आई, कितनी देर वो टेंशन में रहेंगे? मान लीजिए इस बंदे ने मुझे कहा कि चालीस हजार रुपए का या चालीस लाख का लोन हो गया मेरे पास, रतन टाटा साहब को उनकी हैसियत से हजारों गुना ज्यादा लोन हो गया। अब मुझे बताइए वो कितने दिन टेंशन में रहेंगे? आपको पता है वो क्या करेंगे? वो एक दिन, दो दिन, तीन दिन तो शायद हर आदमी को थोड़ी टेंशन होगी, लेकिन जैसे ही दो तीन दिन होंगे वो अपना कमांड लेंगे, वो सीधा एक्शन में लग जाएंगे। बोले इसको सॉल्व करने के लिए, इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए क्या क्या करना है। And he will get into that, he will fix the problem. He will not say अरे मुझे ये करना चाहिए, he will do it.
और हम कहते हैं ओ मुझे जिंदगी में आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है, I must get up early in the morning, get up early. और अगले दिन सुबह अलार्म बजा, आ, छोड़ना यार, कल से करेंगे, परसों से करेंगे, क्योंकि आज करे सो काल कर, काल करे सो परसों, जल्दी जल्दी क्यों करत है, जीना है अभी बरसों। हमारा प्रॉब्लम बहुत बड़ा है। हमारा प्रॉब्लम है कि हम लोग कहते हैं I, I should do this, I should do this, I should do this, मुझे ज्यादा पढ़ना चाहिए, मुझे ज्यादा सीखना चाहिए, मुझे फोकस रहना चाहिए, मुझे कमिटेड रहना चाहिए, मुझे बहुत डिसिप्लिन रहना चाहिए, मुझे कॉन्फिडेंट होना चाहिए, मुझे कम्युनिकेशन की मास्टरी करनी चाहिए, मुझे बहुत अच्छा बात करना चाहिए, मेरे कपड़े वपड़े अच्छे होने चाहिए, मैं बहुत अच्छा फोकस्ड शार्प बंदा होना चाहिए, मुझे बहुत मेहनत करनी चाहिए। लेकिन अगले दिन हम कहते हैं कल से करेंगे, कल से करेंगे, कल से करेंगे, अगले साल से करेंगे, अगले महीने से करेंगे, अगले दिन से करेंगे, आई शुड डू इट। और जब तक आप कहते रहोगे आई शुड डू इट, ये एक बीमारी है, बीमारी, ये बीमारी है शुड, ये बीमारी है शुड। हजारों लोग मुझे आते हैं, बोलते हैं सर मुझे बहुत अच्छा बात करना सीखना है, तो सीखो ना। नहीं सर अगले साल से सीखूंगा। अरे क्यों अगले साल से, अभी पैसा नहीं है। तो पैसा कौन से दिन आएगा, कौन सा आपका मुहूर्त निकलेगा, कौन सा? अच्छा ठीक है, ये पैसों से नहीं हो सकता। मैं कहता हूं आज ही मैंने उस बंदे को कहा, मैंने कहा यूट्यूब चैनल बनाना शुरू कर। सर वो कब से, वो तो मैं अगले साल अगले महीने ही कर पाऊंगा। क्यों भाई अभी क्यों नहीं? मोबाइल नहीं है हाथ में? नहीं मोबाइल है लेकिन अभी टाइम नहीं है। टाइम नहीं है? You really want to become YouTuber? आपको बनना है और उसके बाद आप कह रहे हो टाइम नहीं है, क्यों? कल से करेंगे। यही प्रॉब्लम है, यही पैटर्न है। एक मिनट के लिए सोचिए, जो चीज आपको करनी है, जो आपको बहुत पैसा दे सकती है, जो आपको बहुत आगे ले जा सकती है, वो आपको अगले महीने करनी है, अगले साल करनी है। क्यों भाई? नहीं सर टाइम नहीं है। अरे सा, मैं सॉरी सॉरी सॉरी, किसी किसी को बोल देता हूं मैं ऐसा, अगर मुझसे कोई छोटा होता है तो, लेकिन इसमें भीड़ में मेरे से बहुत बड़े हैं, मैं कह देता हूं भाई तू क्यों एक्सक्यूज दे रहा है? मेरे साथ बोलिए, जब जब हम एक्सक्यूज देते हैं तब तब हम कब्र खोद देते हैं। जब जब हम एक्सक्यूज देते हैं हम अपनी खुद की कब्र खोद रहे होते हैं, अपने फ्यूचर की कब्र खोद रहे होते हैं, अपने फ्यूचर, अपने ग्रोथ, अपने सबका कब्र खोद रहे होते हैं। और मैं बहुत ही ब्लंटली आपको बोलूंगा कि जब जब आप एक्सक्यूज देते हैं आप अपने मां-बाप की इंसल्ट करते हैं। जब जब आप एक्सक्यूज देते हैं आप अपने गुरुजनों की इंसल्ट करते हैं। जब जब आप एक्सक्यूज देते हैं ना, आप भारत मां की इंसल्ट करते हैं। और जब जब आप एक्सक्यूज देते हैं तब तब आप हमारे हजारों लाखों सैनिक जो शहीद हुए, हमें आजादी दिलाने वाले स्वतंत्रता सेनानियों की इंसल्ट करते हैं।
क्यों? क्योंकि आपके एक्सक्यूज देने के कारण आपकी ग्रोथ नहीं हो रही, और आपकी ग्रोथ नहीं हो रही तो इसका बेनिफिट आपके मां बाप को, आपके गुरुजनों को, इस देश को और उन सभी लोगों को नहीं मिल रहा जिनको मिलना चाहिए। हम एक्सक्यूज देते हैं, आई शुड डू इट, लेकिन कब करूंगा? कल करूंगा, परसों करूंगा, तरसों करूंगा, बाद में करूंगा, ये करूंगा, वो करूंगा। अरे बाद में क्यों, आज क्यों नहीं? काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परले होएगी, बहुरी करेगो काब। लेकिन डर ऐसा बैठा हुआ है, डर डर डर, ओह मैं फेल हो गया तो, मैं कहता हूं पास हो गया तो, सर मैं करना तो चाहता हूं लेकिन सर मैं मैं फेल हो गया तो, अरे भाई पास हो गया तो क्या होगा? दोस्तों मैं जब 2007 में अपने गुरु के पास गया, उन्होंने कहा भूपेंद्र पब्लिक स्पीकिंग सीख, भूपेंद्र पब्लिक स्पीकिंग सीख, पब्लिक स्पीकिंग करेगा तो मजा आ जाएगा। मैं डर गया, मैंने कहा सर मैंने आज तक कभी नहीं बोला, मेरे कल्चर में नहीं है बोलना सर, मैं कभी स्टेज पे नहीं आया सर, मैं बोल ही नहीं सकता सर। उन्होंने कहा क्यों नहीं बोल रहा? मैंने कहा सर अभी बोलूंगा पचास लोग हंसेंगे, मेरे पे हंसेंगे सर मैं। उन्होंने पूछा तू है कौन भाई, तू है कौन? तोप है तू, कोई बहुत बड़ा शहंशाह है तू, कोई प्राइम मिनिस्टर है तू, कोई प्रेसिडेंट है तू, कोई बहुत बड़ा बिजनेस टाइकून है तू, कोई बहुत बड़ा सेलिब्रिटी है। देख भाई तेरी अभी भी इज्जत नहीं है। उन्होंने मेरे को रियलाइज करवाया, बोले तेरी अभी भी इज्जत नहीं है, पचास लोग हंस लेंगे तब भी तेरी इज्जत नहीं रहेगी। लेकिन मैं तेरे को एक बात कहता हूं भूपेंद्र, आज बोलना सीख। पहली बार बोलेगा हो सकता है पचास हंस ले, दूसरी बार बोलेगा हो सकता है फिर पचास हंस ले, तीसरी बार बोलेगा हो सकता है फिर पचास हंस ले। बोलता रहे, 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 बोलता रहे। फ्यूचर में लाखों करोड़ों लोग सल्यूट मारेंगे। एंड दोस्तों मेरे अंदर घुस गई बात। मेरे साथ बोलिए, जो बुद्धिमान होता है उसे एक बार में बात समझ में आ जाती है, और जो बुद्धिमान नहीं है उसे बार बार सेम बात बतानी पड़ती है। एक बार में समझ में आ गई मुझे, मेरे टीचर ने कहा भूपेंद्र बोलना सीख। मैं मैं जानता हूं हजारों कई चीजें मुझे भी पहली बार में समझ में नहीं आई, लेकिन यह बात समझ में आ गई क्योंकि ये बड़ी प्रैक्टिकल लगी, बड़ी लॉजिकल लगी। क्योंकि हम कहते हैं ना लॉजिक, लॉजिक से चलना चाहिए, कुछ चीजें लॉजिकल मान लेनी चाहिए। लॉजिक कहता है कि हर रोज बोलना पड़ेगा। लॉजिक कहता है कि दिन में तीस घंटे, सॉरी चौबीस घंटे होते हैं, जितनी देर जागेंगे उतनी देर या तो बोलना पड़ेगा, मिलना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, कुछ तो बोलने से रिलेटेड प्रक्रियाएं होगी। और मेरे गुरु ने कहा जब बोलेगा तो लोग सुनेंगे, और जब बोलेगा तो दुनिया बदलेगी। मेरे माइंड ने कहा I should learn to speak, I should speak. मेरे टीचर ने कहा यू शुड नहीं, शुड एक बीमारी है, मुझे करना चाहिए, ये चाहिए एक बीमारी है। बोल मेरे साथ, मैं बोलूंगा, मुझे बोलना है, आई मस्ट। तो दोस्तों ये शुड जो है ना, ये बीमारी है। इस शुड को काट दीजिए और आज के बाद बोलिए I must speak. You should think positive नहीं, आप पॉजिटिव सोचना नहीं चाहिए आपको, पॉजिटिव सोचना है आपको। You must think positive. Okay, ये शब्द शब्दों का फेर है दोस्तों। आई मस्ट नहीं, आई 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 शुड नहीं, आई मस्ट मेरे भाई, I must, I must, I must, I must. तुम्हें जल्दी उठना चाहिए नहीं, तुम्हें जल्दी उठना है। तुम्हें मेडिटेशन करनी चाहिए नहीं, तुम्हें मेडिटेशन करनी है। तुम्हें गोल्स लिखने चाहिए नहीं, तुम्हें गोल लिखने हैं। अगर बढ़ना चाहते हो तो लिखने हैं। 80% लोग साला आलसी होते हैं और आलसी होने के बाद कहते हैं ओ I wish I get crores. नहीं आएगा तेरे पास। अगर आलसी है तो बिल्कुल नहीं आएगा। दिल से बोल रहा हूं, मन से बोल रहा हूं। माफी चाहूंगा दोस्तों, आप में से कई मेरे से बड़े हैं, कभी-कभी फ्लो में समझाने के लिए कुछ चीजें निकल जाए तो ऐसा इंटेंशन नहीं है आप में से किसी को हर्ट करना, बट यस, कुछ चीजें दिल से निकलेगी ना तभी दिल पे लगेगी, है ना। दिल से निकलेगी बात तो ही दिल पे लगेगी। And I must change, I must change bloody, I must. You must get up early in the morning. कितने लोगों को लगता है सुबह जल्दी उठना चाहिए? अगर आपको लगता है जल्दी उठना चाहिए तो उठना शुरू कर दीजिए। 6 तारीख से मेडिटेशन का प्रोग्राम लूंगा, 6 से 7, फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, सिर्फ वैल्यू दूंगा। ये पूरे 28 दिन सिर्फ वैल्यू दूंगा, जबरदस्त वैल्यू दूंगा, क्योंकि मैंने मेरे गुरु से सीखा है, when you give you will automatically receive. ब्रह्मांड अपने आप करेगा। तो कोई आता है मेरे पास, अच्छा मतलब आप इसलिए दे रहे हो ना क्योंकि ब्रह्मांड आपको और दे। अरे भाई मुझे क्या पता ब्रह्मांड देगा नहीं देगा। I really need to follow karma का सिद्धांत। कर्म किए जा, फल की इच्छा मत कर। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप ऑफिस जा रहे हो सैलरी की इच्छा ना करो, लेकिन हाँ इसका मतलब यह है 30 दिन जब आप काम कर रहे हो सैलरी तो 31वें दिन मिलेगी ना, या अगले महीने में मिलेगी। ये 30 दिन हर दिन उस कर्म क्षेत्र को अपनी पूजा मान के काम करना है। दोस्तों लोग ऑफिस जाते हैं और कंप्लेन करते हैं, यार आई हेट इट। जिस जगह से तुम्हारी रोटी आ रही है, जिस जगह से तुम्हारी बाइक में पेट्रोल आ रहा है, जिस जगह से आपके घर में आपके बच्चों की स्कूल की फीस जा रही है, जिस चीज के कारण, जिस नौकरी के कारण, जिस बिजनेस के कारण आपको सर उठा के चलने को मिल रहा है, आप हर रोज उसके कंप्लेन कर रहे हो उसके बारे में। Every single day you are complaining about it.
मेरे साथ बोलिए, complainers के not create, creators के not complain. So complain करना छोड़ना चाहिए नहीं, कंप्लेन करना छोड़ना होगा, किसी और के लिए नहीं, अपने लिए। किसी और पे एहसान नहीं कर रहे हो, अपने लिए, अपने ऊपर एहसान कर रहे हो। जब आप पॉजिटिव रहोगे, पॉजिटिव रहोगे, सब कुछ पॉजिटिव होने लगेगा। क्योंकि दोस्तों इनपुट, आउटपुट एंड प्रोसेस, वापस से बता देता हूं, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट। मैंने कहा पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, अंदर प्रोसेस होगा, पैसा मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, एंड धीरे धीरे अंदर प्रोसेस होते होते आउटपुट आने लगेगा। दोस्तों मेरी जिंदगी में आने लगा। मेरे टीचर नित्य शांति ने मुझे बताया, पैसा तेरे पास इसलिए नहीं आ रहा बेटा, तू पैसे के बारे में बहुत कम सोच रहा है, तू देना शुरू कर। मैं गोविंद अंकल के पास गया जो मुझे प्राणिक हीलिंग सिखाते हैं। गोविंद अंकल ने कहा बेटा तू दान नहीं देता भूपेंद्र, तेरे पास देने की लालच दानत नहीं है, तू देना नहीं चाहता, तेरा दिल खुला हुआ नहीं है। इनपुट, तू इनपुट ही कह रहा है, तेरे पास है ही नहीं। मैंने जैसे ही उन्होंने कहा भूपेंद्र तेरे पास पैसा नहीं आ रहा क्योंकि तू है ना पैसा देता नहीं है, तू दान नहीं देता। मैंने कहा सर है ही नहीं मेरे पास, कैसे दूंगा? बोले झूठ मत बोल, दस हजार रुपए तो कमाता होगा। मैंने कहा हाँ सर उससे तो ज्यादा कमाता हूं। बोले दस हजार कमा रहा है ना, पांच सौ रुपए कम कमा, साढ़े नौ हजार ही लेके जा घर। बोले चल वो भी नहीं दे सकता, दस हजार में से सौ रुपए तो दान कर। और जैसे ही आप दान करते हो आपका इनपुट जाता है, मैंने दिया, I can give, I am a giver. Processing होने लग जाती है, I am a giver. Output आने लग जाता है, I am a giver. जो देने लगता है उसके पास और आने लग जाता है, उसके भंडार भर जाते हैं। इनपुट चेंज हो गया ना। अब मैं आपको एक छोटी सी चीज बताता हूं, एक छोटा सा सवाल, और उस सवाल का वो उत्तर दीजिएगा। I want to see the things on screen team. जो भी कमेंट्स uh, हैं या जो भी चैट है मुझे स्क्रीन पे दिखाइए प्लीज। मैं आपसे छोटा सवाल पूछता हूं और उस सवाल का वही उत्तर दीजिएगा जो उत्तर एक्चुअली आप हर रोज देते हैं। जैसे कि सवाल बिल्कुल सिंपल है, वही उत्तर देना जो हमेशा देने की आदत पड़ी हुई है। How are you, simple सा सवाल है, हाउ आर यू. आप कहेंगे जो उत्तर आप देते हैं दे दीजिए वहां पे। 90% लोग लिख रहे होंगे I am fine. Team, can we bring the chat on the screen please? I am fine, I am okay, मैं ठीक हूं, चल रही है, कट रही है, गुजर रही है, ठीक हूं सर, सर ठीक ठाक है, I am okay sir. अब मुझे बताइए आपके कानों ने क्या सुना जब आपने कहा I am fine? आपके कानों ने क्या सुना? I am fine. आपकी जुबान ने क्या बोला? I am fine. आपके माइंड में अगर कोई पिक्चर बनी वो क्या हुई? I am fine. Input सारा का सारा फाइन हुआ, प्रोसेसिंग क्या हुआ? I am fine. और आसपास पूरा रिजल्ट क्या है? I am fine.
दोस्तों आज के बाद आपसे कोई पूछे हाउ आर यू, आज के बाद आपसे पूछे कोई हाउ आर यू, पता है आपको क्या बोलना है? मेरे साथ बोलिए आई एम ग्रेट। क्या बोलना है? I am great. Can you say that loudly? जहां बैठे हो खड़े होके बोलिए आई एम ग्रेट। इसी तरह से मेरी बॉडी लैंग्वेज में बोलिए I am great, I am great. बोलिए तो सही। आपकी बॉडी ने क्या बोला? I am great. आपकी जुबान ने क्या बोला? I am great. आपके हाथों ने क्या बोला? I am great. आपके कानों ने क्या सुना? I am great. पिक्चर कैसी बनी? I am great. और जब सब कुछ ग्रेट हुआ, आउटपुट कैसा आएगा? I am great, great, I am great. हर चीज ग्रेट आने लगेगी। आज के बाद वापस से बोलिए हाउ यू। कोई भी छोटा बच्चा है, अपने घर वाले सभी बच्चों को सिखाइए ये। प्रॉब्लम यह है कि हमें पैटर्न्स में बांध दिया गया है। अंग्रेजों ने हमें सिखाया। अंग्रेजों ने क्या कहा? अंग्रेजों से आप मिलिए, उनसे पूछिए how you doing? I am doing great, I am doing great, I am doing very well, fantastic, I am doing fantastic, I am doing awesome. और वो हमें इंडियंस को क्या सिखा के गए? कोई भी तुमसे पूछे हाउ आर यू, तुम बोलना आई एम फाइन, एंड आपके कान सुनेंगे I am fine, input fine, output fine. Input है चिंता, आउटपुट है चिंता, इनपुट है टेंशन, आउटपुट है टेंशन। अरे ये तो हर जगह सिखाया गया है। हम अपने बच्चे को सिखाते हैं, हेलो आज पहला जनवरी है, पॉजिटिव पॉजिटिव बोलना बेटा, पॉजिटिव बोलेगा तो सब कुछ पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव बोलेगा तो सब कुछ पॉजिटिव होगा। भाई मेरे आई एम फाइन मत लिखो Madhumita ji, don't write I am fine. I know ये आपका पुराना वाला, ये रिफ्रेश क्यों नहीं हो रही है ये स्क्रीन यार? Okay, I am not seeing the comments, okay refresh होते हुए। आई एम फाइन नहीं बोलना आज के बाद, अपने बच्चे को बोल दीजिए। आप मैं कह रहा हूं दोस्तों, ये छोटी सी चीज सब कुछ बदल देगी। इनको बोलते हैं दोस्तों अफर्मेशंस। क्या बोलते हैं? अफर्मेशंस। जीवन में अफर्मेशंस ले आइए, वो बोलिए, क्योंकि देखिए 28 साल की प्रोग्रामिंग नेगेटिव है। I am great, yes I am great, thank you Dharmendra Malik, you are great, yes Kapil ji you are great, yes yes Om Prakash, Satya Prakash, Suresh Yadav I am great, yes yes Pramod ji you are great, yes. अरे इतनी fast comment, Suman ji yes you are great, Suman Saini you are great, Ravi you are great, Sneha you are great, Sonakshi Kumari you are great, Mamta Rajawat you are great, fantastic, Saroj Gope you are great, awesome you are great, you are great, Mukesh ji you are great, Hardik you are great, Dilip ji you are great, Ashutosh Singh you are great, Gokul Thapa you are great, Amit Yadav you are great, awesome, wonderful, thank you so much. दोस्तों I really want to tell you this small change can shift everything around you. Problem यह है हम ज्यादा इंटेलिजेंट हो गए हैं आजकल, हम ज्यादा इंटेलिजेंट हो गए। हम कहते हैं चिंता करो, चिंता करो, ओ चिंता करने से सब कुछ शायद ठीक हो जाएगा। ओ चिंता करने के बाद क्या करना है? चिंता करते हुए ऑफिस जाओ, चिंता करते हुए ऑफिस जाओ, और चिंता करते हुए ऑफिस जाते हुए फिर हमें क्या करना है? चिंता करते हुए ऑफिस जाके दिन भर वहां चिंता में बैठो, बॉस कुछ कह रहा है चिंता में काम करो, ओ माय गॉड मेरे टारगेट कैसे अचीव होगा। रिलैक्स, दोस्तों, सब कुछ होता है एक शांत माइंड से, एक पीसफुल माइंड से, क्योंकि रूट्स कहां है? माइंड में। रूट्स किधर है? माइंड में। कल आपको एक फॉर्मूला बताऊंगा, तीन चीजें बदल दी ना तो जिंदगी पूरी बदल जाएगी। और सिर्फ बताऊंगा नहीं, प्रैक्टिस करवाऊंगा मेरे साथ। ये प्रोग्राम नहीं, ये वर्कशॉप है जहां आपको मेरे साथ करना है। आप में से कई लोग गाड़ी में चलते हुए इसे देख रहे होंगे, प्लीज गाड़ी में चलते हुए ना देखें, ओके? इसको रोक दे गाड़ी को, मेरे साथ करें, प्रैक्टिस करें। आप में से कोई रो, रोटी बनाते हुए देख रहा होगा, मैडम अगर आप रोटी बना रहे हैं ना, रोक दीजिए। आप रोटी बनाने के लिए जिंदगी भर पैदा नहीं हुए हैं। आप जिंदगी भर सिर्फ रोटी बनाने के लिए पैदा नहीं हुए हैं। आपके पास बहुत पावर है। इस पावर को पहली बार तो जिंदगी में रोटी को छोड़िए, घर वालों को बोल दीजिए साढ़े नौ के बाद मिलेगा खाना, और ज्यादा जल्दी है तो बाहर से मंगवा के खा लो। मैडम अपने दिमाग को खाना दीजिए मेरे साथ, मेरे साथ 28 डेज, हाथ जोड़ के कहता हूं, मेरे लिए नहीं आपके लिए। मेरे लिए तो मुझे पता भी नहीं चलेगा कौन आया और कौन नहीं आया। मेरे लिए तो मुझे पता भी नहीं चलेगा कौन कितना बैठ रहा है, कितना देख रहा है। बट अगर एक परसेंट भी आपकी एनर्जी हिल रही है ना आज पहले दिन में, 28 दिन में, तो you will be a changed person. I assure you for that, I assure you for that, you will be a changed person. And आप मेरे को जिंदगी भर के लिए थैंक यू बोलोगे, नॉट बिकॉज मैं इस वर्कशॉप को डिलीवर कर रहा हूं, बिकॉज ये वर्कशॉप के जो एक एक थॉट्स है ना, वो आपके काम आएंगे। ये एक एक थॉट्स। तो मैं आपको कह रहा हूं, जब जब आप छोटा सोच रहे हैं, जब जब आप एक्सक्यूज दे रहे हैं, जब जब आप कह रहे हैं शुड, आप अपने पेरेंट्स की इंसल्ट कर रहे हैं। आपके पेरेंट्स डिजर्व करते हैं बहुत बड़ी सक्सेस। आपके पेरेंट्स डिजर्व करते हैं उस तपस्या का फल जो कि उन्होंने आपके लिए किया है। आपको पालने पोसने में उनके 20 साल गए हैं और उससे भी ज्यादा आपकी मदर के बारे में सोचो तो एक साल उन्होंने आपको पेट में लेके आपको वो घूमी है और कितनी प्रॉब्लम्स उन्होंने सही होगी ये आपको भी नहीं पता। एम आई राइट? कितनी प्रॉब्लम उन्होंने सही होगी आपको भी नहीं पता। और इतनी प्रॉब्लम अगर आपने सीखी है, इतनी प्रॉब्लम्स अगर आपने देखी हैं, तो आपको जानते हो, आप जानते हो उनको एक ही चीज का इंतजार है, आपकी सफलता का। And you bloody don't have the right to destroy their dreams. आपको उनके सपनों को जीना पड़ेगा, आपको उनके सपने पूरे करने पड़ेंगे। मेरे साथ प्रण लीजिए, ऐसे हाथ निकालिए सारा बाहर। कितने लोग इस समय कनेक्टेड हैं team? I can see the screen but I don't see the number. हाथ निकालिए ऐसे और मेरे साथ बोलिए, ओके, मैं वादा करता हूं अपने आप से, अपने पेरेंट्स से, मैं वादा करता हूं अपने आप से, अपने पेरेंट्स से, या कब मैं वादा करती हूं अपने आप से, अपने पेरेंट्स से कि उनका हर एक सपना पूरा करूंगा उनके मरने से पहले, उनके जीते जी, उनके जीते जी उनका हर एक सपना पूरा करूंगी या करूंगा। यह वादा कर दीजिए। आज रात को ना अपने पेरेंट्स की फोटो अपने सामने रख के सोइएगा। अगर वो आपके आसपास हैं तो उनके आसपास सोइएगा और ये प्रण कर लीजिएगा, पापा आपके लिए रास्ता कैसे सपने पूरे करने मैं बताऊंगा अगले 27 दिन में, एक एक चीज सिखाऊंगा।
गोल्स कैसे डिसाइड करते हैं, गोल्स सेट करने का सबसे इफेक्टिव तरीका कौन सा है, कैसे आप हर एक गोल को हासिल कर सकते हैं, कैसे आप किसी भी सपने को आसानी से पूरा कर सकते हैं। हर एक चीज सिखाऊंगा प्रैक्टिकल तरीके से, मेडिटेशन भी सिखाऊंगा एंड प्रैक्टिकल भी सिखाऊंगा। सिर्फ यहां ज्ञान बांटने नहीं आया हूं, हर वो चीज आपको सिखाऊंगा जो आपकी लाइफ को बहुत ज्यादा पलट सकती है। अपने गुरुजनों से वादा कर दीजिए, आपके कोई भी गुरु को आप मानते हो उनसे वादा कर दीजिए, आपकी शिक्षा को व्यर्थ नहीं जाने दूंगा। भारत मां से वादा कर दीजिए आज रात को, यस मैं आपका बेटा हूं। दोस्तों, हजारों शहीदों ने शहादत दी है, हजारों लोगों ने बलिदान दिया है, हजारों औरतें जोहर करके बैठी हैं। ऐसी ऐसी माताएं हुई, ऐसी ऐसी बहनें हुई जिन्होंने सर कटा लिए अपने। हम लोग खुश रह सकें, हम लोग स्वतंत्र रह सकें, इसके लिए दोस्तों अब सच में स्वतंत्र होने का समय आ गया है। ये जीवन आप स्वतंत्र होकर खुश होकर जीने के लिए आए हो, रोज एडजस्ट करने के लिए नहीं। अरे आज ये प्रॉब्लम, आज ये प्रॉब्लम, आज ये प्रॉब्लम। एक बार प्रण ले लो, पैसे की प्रॉब्लम है तो इसको जड़ से मिटाना है। I should earn money, no I must earn money. I should become better, no you must become better. I must be, I must be spiritual, I must be meditative, I must change myself, I must. And सीधी सी बात है दोस्तों, चेंज करना है तो एक ही चीज, चूज टू चेंज। क्या? चूज टू चेंज। इस समय चूज कर लीजिए। नयना देशमुख दुमाश कह रहे हैं मेरे गुरुदेव से वादा है। Great Nayana, I love you for that. Bharti yoga and wellness कह रही है प्रॉमिस सर। रहीमन चिंता ना करे, चिंता चिता समान, करना है जो भी तो दिल से करो, देखे सारा जहां। ओके मनोज दुबे, बहुत ही अच्छी बात कही है आपने, love you for that my dear friend. दोस्तों अब दोस्तों आज पहला दिन है, बहुत सारी स्ट्रैटेजीज मेरे पास है। कल मैं सिखाऊंगा आपको तीन चीजें जो अगर आपने बदल दी और आसानी से बदल पाओगे, कल से ही बदल पाओगे, वो तीन चीजें अगर आपने बदल दी तो it is going to be shifting everything. आज मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूं। ये कहानी ओवर यूज्ड है, मैंने अपने बहुत सेमिनारों में इस्तेमाल की है, बट फिर भी मुझे लगता है कि इस समय इस फ्लो के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट है। कहानी है, एक बार जंगल में मेंढकों की रेस हुई और बहुत सारे मेंढक दौड़ने के लिए उस रेस में आए। किसी ने नाइकी के जूते खरीदे, किसी ने कहा अरे भाई तू कौन से वाले ला रहा है, उसने कहा मैं तो एडिडास के लाया हूं, तो दूसरे उसके साथ एडिडास के जूते लेने चले गए। किसी ने कहा अरे भाई टी शर्ट कौन सी वाली, अरे टी शर्ट भी अब तो अपन बढ़िया वाली ऑडी वॉडी की कुछ ऐसे बढ़िया टी शर्ट पहनेंगे। तो सभी मेंढक है ना तैयार वैयार होने लगे, तैयारी वैयारी करने लगे। किसी ने हेयर बैंड लिया, किसी ने वो रिस्ट वाला लिया, किसी ने भागने के लिए नया हाफ पैंट खरीदा, मतलब बहुत ही बढ़िया लग रहे थे।
रेस वाला दिन आ गया, सारे मेंढक ऐसे कतार में खड़े हुए भागने के लिए, एंड जंगल के बड़े बड़े जानवर और आए। हाथी आया देखने के लिए, अरे देखते हैं मेंढकों की रेस है। शेर आया, अरे मेंढक दौड़ेंगे, हा हा हा। लेकिन मेंढक की रेस दौड़ने शेर भी आया। जब ये सारे बड़े बड़े जानवर, बंदर वंदर, यू नो भालू सब आ गए और ये रेस दौड़ने देखने लगे। इन्होंने देखा, अरे ये छोटे मेंढक, वो टारगेट इतना दूर, ओ माय गॉड इतना दूर टारगेट, ये तो दौड़ ही नहीं पाएंगे, हो ये दौड़ ही नहीं पाए। सारे बड़े बड़े जानवर बोलने लगे, अबे बेवकूफ हो गया, तुम लोगों में इतना सामर्थ्य नहीं है कि तुम वहां तक दौड़ पाओ, तुम नहीं दौड़ पाओगे मेरे भाई, तुम नहीं दौड़ पाओगे, तुम्हारे अंदर नहीं है वो सामर्थ्य, तुम नहीं दौड़ पाओगे, मर जाओगे। जितने मेंढक दौड़ने को तैयार, ओ माय गॉड सच में हाथी दादा कह रहे हैं, ओ माय गॉड शेर, शेर अंकल कह रहे हैं, भालू अंकल कह रहे हैं, रुक जाता हूं। फिफ्टी परसेंट मेंढक दौड़ना कैंसिल। फिफ्टी परसेंट ने फिर भी हिम्मत दिखाई, बोले कोई बात नहीं, ये बड़े लोग कह रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अपन दौड़ेंगे, अपन कर सकते हैं। थोड़ी सी हिम्मत थी, दौड़ना शुरू हुए। थोड़ी देर दौड़े, अब क्या हुआ, वो शेर चीते वगैरह तो कह ही रहे थे, अब वो जो पचास मेंढक बाहर निकल गए ना, पचास परसेंट, वो भी चिल्लाने लगे, अरे मत दौड़ो यार, जान है तो जान है, क्या रीजन है, अरे वहां तक दौड़ के भी क्या हो जाएगा, इक्यावन हजार रुपए का पुरस्कार ही तो मिलेगा। दोस्तों आप लोगों को भी पुरस्कार मिल सकता है बाय the way, अगर आप इक्यावन हजार रुपए का पुरस्कार, इक्कीस हजार रुपए का पुरस्कार, ग्यारह हजार रुपए का पुरस्कार या मेरा कोई कोर्स फ्री में चाहते हैं तो दोस्तों हम बहुत भारी गिव अवे दे रहे हैं इस magic of thinking rich season six के लिए। आप इस प्रोग्राम से क्या सीख रहे हैं वो मेरे इंस्टाग्राम coach डॉट बी एस आर पे टैग करते हुए शेयर करें, मिनिमम अपने पांच दोस्तों से। पूरे महीने अगर आप शेयर करते हैं तो हम एक लकी विनर को इक्यावन हज़ार रुपये का पुरस्कार देंगे नगद कैश, और सेकंड विनर को इक्कीस हज़ार का, थर्ड विनर को ग्यारह हज़ार रुपये का, और बाकियों को मेरे बहुत सारे कोर्सेज। सो कंटिन्यूसली। प्लस दोस्तों ये जो स्टूडियो है जहाँ से मैं वेबिनार ये लाइव कर रहा हूँ, अगर आप चाहते हैं कि यहाँ आए, यहाँ हमारे पास पच्चीस लोगों के बैठने की जगह है, अगर आप में से कोई भी यहाँ आना चाहता है तो वो भी आपको गिव अवे में फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सकता है। सो मेक श्योर दैट आप ये चीज़ें शेयर करें एंड आप स्टूडियो में आके मेरे साथ अटेंड करना चाहते हैं यही प्रोग्राम लाइव, तो आप क्या कर सकते हैं, हमारी टीम से संपर्क भी कर सकते हैं और सीट बुक करा सकते हैं यहाँ आने की, यहाँ मेरे साथ लाइव बैठने की, दो घंटे बैठने की। शिव खेड़ा साहब आएंगे उनसे मिलने की, sonu sood सर का तो पहले से ही फुल हो चुका है तो वहाँ वो नहीं हो पाएगा क्योंकि पच्चीस ही सीट थी, ऑल सीट्स आर गॉन, और बाकी की भी कई स्पीकर्स की सीट्स फुल हो चुकी हैं। So if you really want to come to the studio here, आप मेरी टीम से संपर्क कर सकते हैं और टिकट बाय कर सकते हैं यहाँ आने का। वो भी मेरी टीम ही आपको बता पाएगी whether seats are there और नॉट, क्योंकि बहुत कम सीट्स हैं। सो यू कैन कम। हाँ, तो हम मेंढकों की स्टोरी पे थे हम। तो ये गिव अवे के लिए इसके जो भी रूल्स हैं वो सारे मेरे इंस्टाग्राम पेज पे भी होंगे, प्रोफाइल पे भी होंगे, आप इसको शेयर कर सकते हैं। रोज की लर्निंग्स को शेयर करें पांच लोगों के साथ, do share, maybe you will be a lucky winner. लेकिन आप में से कई लोग पता है इस समय क्या सोच रहे होंगे, अरे मुझे तो लकी विनर मैं तो आज तक नहीं बन पाया, आगे भी नहीं बन पाऊंगा।
दोस्तों लेट्स थिंक पॉजिटिव, क्या पता, हू नोज, आप यहां आए इक्यावन हजार रुपए आपको कैश प्राइज मिल सके या उससे भी ज्यादा मिल सके। एनीवेज चलिए, कुछ मेंढक, अब वो बाहर वाले मेंढक भी बोलने लगे। अब ये दौड़ रहे थे, थोड़ा सा 100 200 500 मीटर ही दौड़े होंगे, बाहर वाले मेंढक और बाहर वाले बड़े बड़े जानवरों ने कहना शुरू किया, अरे रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ भाई, पागल हो गए क्या, क्या हो रहा है, तुमसे नहीं हो पाएगा, हो नहीं सकता, it is very difficult, it is very challenging. तो उनमें से भी 30% मेंढक और बाहर निकल गए, 20% भागते रहे। अभी रेस 30% भी कंप्लीट नहीं हुई है, उन 20 में से भी, 20% में से भी 18% ने हम तो हम तोड़ दिया, 2% मेंढक भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, भाग रहे हैं, 50% रेस खत्म हुई, वो भी निकल गए। सिर्फ एक मेंढक भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा। लोगों ने कहा अरे भाई तू अकेला ही विनर है, क्यों भाग रहा है, तेरे को विनर घोषित कर दिया है, why the hell are you really going there? वो भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा, भागता रहा, एंड फाइनली वो टारगेट पे पहुंच गया। कहां पहुंच गया? टारगेट पे पहुंच गया। दोस्तों टारगेट पे पहुंच गया तो हुआ क्या, जब वो टारगेट पे पहुंच गया तो सब लोगों ने उससे बात करना चाहा। आज तक मीडिया आया, hello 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 sir, how did you do this, how did you do this? और वो मेंढक कहे, एनडीटीवी ने कहा hello sir, how did you do this, अरे you are amazing, you are a rock star, how did you do this? वो मेंढक हाँफता रहा। तीन चार मीडिया ने और पूछा और बाद में सबको एहसास हुआ मेंढक अंधा था, सॉरी बहरा था। You know कभी कभी फ्लो में अंधा बहरा हो जाता है, बहरा था, सुन नहीं पाता था। ये कहानी आपको क्यों बता रहा हूं, 28 दिन आप मुझे सुनिए, कोई फालतू का मूवी नहीं देखेंगे 28 दिन, इट्स ए रिक्वेस्ट, कर सकते हैं तो करिए, नहीं तो कोई बात नहीं। 28 दिन नेगेटिव थॉट्स को अपने आसपास भी हम नहीं आने देंगे। अगर कोई तुम्हें कहता है तू नहीं कर सकता, उसे बोलो अगर आप मेरा कॉन्फिडेंस नहीं बढ़ा सकते, कॉन्फिडेंस तोड़ने का हक आपको नहीं है। कोई बड़ा होता है, कई बार बातों बातों में कह देता है you will not be able to do this, okay. कोई बड़ा आदमी होता है, कहता है नहीं कर पाओगे, क्यों नहीं कर पाएंगे, क्यों नहीं कर पाएंगे? <clears throat> कोई भी कहता है you can't do this, why the hell I can't do it, ball boss. ऐसे किसी इंसान के पास अगले 28 दिन नहीं बैठना जो आपका कॉन्फिडेंस तोड़ सके। ऐसे किसी इंसान के साथ हमें 28 दिन अगले नहीं बिताने जो हमें नेगेटिव थॉट्स दे सके। नेगेटिविटी का कचरा बंद कर देते हैं दोस्तों। हमारा माइंड डस्टबिन नहीं है। ये मेंढक अगर ये अपने माइंड में थॉट जाने देता तू नहीं कर सकता, ये भी नहीं दौड़ सकता था। दोस्तों मैं जब गया था ट्रेनर बनने के लिए, जब मैं ट्रेनर बन रहा था और मैं कुछ दोस्तों के पास गया और ये बोले नहीं तेरी अंग्रेजी अच्छी नहीं है भूपेंद्र, तू कैसे टिकेगा training के वर्ल्ड में, training के वर्ल्ड में तो बहुत नॉलेज चाहिए, बहुत ज्यादा अंग्रेजी चाहिए। और मेरे कुछ टीचर्स ही थे जिनके पास मैं गया था ये, जैसे ही उन्होंने कहा training में तू नहीं टिक पाएगा, मैंने कहा आज के बाद मैं इस इंसान के पास कभी नहीं जाऊंगा। एंड लिटरली मैं नहीं गया। दोस्तों नाम नहीं ले सकता उन लोगों का क्योंकि उन्होंने मुझे पढ़ाया भी है, मैं इज्जत भी करता हूं, उन्होंने बहुत कुछ मेरे को सिखाया। लेकिन होता क्या है, जब कोई दूसरा हिम्मत करने लगता है तो बड़े out of love, out of concern, ऐसा नहीं कि उन टीचर्स की मेरे बारे में गलत भावना होगी, out of love they said कि भूपेंद्र ये बड़ा रिस्की फील्ड है, इसमें बहुत पैसा खर्च करना पड़ता है, क्यों आएगा तुझे कोई सुनने, वो भी पैसा दे के। एंड दोस्तों आज देखिए बीस बीस हजार लोग लाइव है, इस समय बीस हजार लोग लाइव है मेरे सारे प्लेटफॉर्म्स पे, और जब तक ये प्रोग्राम खत्म होगा तब तक तीन चार लाख लोग देख चुके होंगे इसे। आज तक साधना टीवी के गोल्ड चैनल पे ये लाइव है, साधना गोल्ड पे ये लाइव है, पैंतालीस लाख से ज्यादा फॉलोअर्स है उस चैनल के। मेरे चैनल पे बाईस लाख से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। उसके अलावा हमारे फेसबुक पेज पे और कई हमारा सुपरस्टार BSR चैनल पे, और आप जहां पे भी इसे देख रहे हैं प्लीज उसे सब्सक्राइब कर लीजिए उस चैनल को, क्योंकि रोज मैं आऊंगा आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक। मैंने दोस्तों उन लोगों को सुनना बंद कर दिया जो मुझे कह रहे थे भूपेंद्र तू नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे को ये रियलाइज हो गया, या तो अपने दिल की सुन लो या फिर पूरे जग की सुन लो। मैं कहता हूं सुनो सबकी, लेकिन अल्टीमेट ये चुनो वो ही जो दिल कहता है। And your heart never lies. आपका दिल कभी झूठ नहीं बोल सकता। Is that true और not? Your heart never lies. And पता है आज की डेट में क्या हो रहा है? हार्ट को तो हमने इग्नोर कर दिया, बोला ये है इसका कौन सुनेगा, है हार्ट है, इसका सुनो, इसका ये लॉजिकल है, ये कैलकुलेशन कर सकता है, मैथमेटिक इंजीनियरिंग करो, इंजीनियरिंग करने के बाद झक मारो। अच्छा मैं नहीं कह रहा कि इंजीनियर सारे झक मारने वाले होते हैं, हेलो प्लीज इंजीनियर्स माफी चाहूंगा, बट नाइंटी परसेंट लोग जिनको पसंद नहीं है इंजीनियरिंग वो इंजीनियरिंग कर रहे हैं, वो गलत है। क्योंकि उनको बोला गया है तुम पढ़ो लिखो, एमबीए करो, इंजीनियरिंग करो, डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, एक्स वाई जी पंद्रह चीजें कर लो। उनका हार्ट ही नहीं है। कई पेरेंट्स के माइंड में फिक्स हो गया है सरकारी नौकरी करेगा भाई तू, तो क्या करना है, तू सिर्फ सरकारी नौकरी की तैयारी कर, और बच्चा रो रो के तैयारी किए जा रहा है, तैयारी किए जा रहा है, उसका इंटरेस्ट ही नहीं है। तो पेरेंट्स ने भी कहा है तू गधा है, तेरे को नहीं पता, तू अठारह बीस साल का है भाई, हमने धूप में बाल सफेद नहीं किए, हम चालीस साल के हैं, और देख हम चालीस साल से झक मार रहे हैं फिर भी सफल नहीं हो पाए, और तुझे सफल होना है तो तू हम जो कह रहे हैं वही करेगा। अब एक असफल आदमी दूसरे असफल आदमी को कह रहा है, मतलब एक असफल आदमी अपने बच्चे को कह रहा है कि देख मैं जो बोलूं ना वही कर, वही तेरे लिए बेस्ट है। अब कई पेरेंट्स इस बीच बात पे मेरे से डिबेट करते हैं कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा बेटा कुछ और करेगा तो उसमें सफल हो जाएगा। मैं कहता हूं आपको कैसे पता चलेगा कि आपका बेटा कुछ और करेगा तो उसमें सफल नहीं हो पाएगा। अब देखिए फेलियर के एग्जाम्पल्स भी है, सक्सेस के एग्जाम्पल्स भी है, फ़र्क एक ही चीज़ से पड़ता है, आप कौन सी तरफ ज़्यादा देख रहे हैं।
आप अगर ग्लास को आधा फुल देख रहे हैं तो आधा फुल दिखेगा, आधा भरा हुआ देख रहे हैं तो आधा भरा हुआ, सॉरी आधा खाली देख रहे हैं तो आधा खाली देखेंगे, आधा भरा हुआ देख रहे हैं तो आधा भरा हुआ देख पाएंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। ग्लास इज हाफ फुल और half empty, depends upon purely upon you. तो दोस्तों प्रॉब्लम है कि हम बहुत कुछ अच्छा करना चाहते हैं लेकिन हम बहुत कुछ अच्छा कर नहीं पाते, क्योंकि हमारा जो माइंड है वो हमारा माइंड पूरी तरह से इस नेगेटिविटी पे डिपेंड है। तो 10-15 चीजें मैं आपको आज जाते जाते 21 डेज चैलेंज दे रहा हूं। 21 डेज चैलेंज, ओके। ये पहला मेरा आपके लिए टास्क है, 21 डेज चैलेंज, 21 दिन नेगेटिव थॉट्स से हम हर बार पॉजिटिव रहने की कोशिश करेंगे। कैसे, उसके फॉर्मूलाज भी बताता हूं। तो आज के बाद जब भी आपको कोई कहे या आपके मुंह से कुछ गलत निकले, आपको कोई कहे तू ये नहीं कर सकता, अरे ये बहुत डिफिकल्ट है, मन ही मन बोल दीजिए एक मंत्रा। मंत्रा सिंपल है, कट कट कट, या तो 3 बार ये बोल दीजिए, नेगेटिव थॉट आया कट, नेगेटिव थॉट को तुरंत कट करेंगे, या बोल दीजिए कैंसल कैंसल कैंसल, 3 बार बोल दीजिए। ओके, आपके मुंह से ही निकल गया यार पैसा कमाना मुश्किल है, कट कट कट, पैसा कमाना बहुत आसान है। उसके तुरंत बाद एक पॉजिटिव कमांड, पैसा कमाना आसान है। कोई कहता है बहुत कंपटीशन है मार्केट में, अंदर ही अंदर बोलिए कट कट कट, और फिर बोल दीजिए अरे कोई जीरो कंपटीशन है इस दुनिया में, सब कुछ आसान है, एवरीथिंग इज ईजी। दोस्तों आप कहोगे सर इससे क्या होगा? इससे बहुत कुछ होगा, छोटी चीज़ है सब कुछ बदल देती है। दोस्तों जब भी कोई कहे कि यार ये नहीं हो सकता, आप नहीं कर सकते, आप में वो सामर्थ्य नहीं है, आपके पास वो पैसा नहीं है, आपके पास वो चीज़ें नहीं है, तो अपने आप से बोल दीजिए I can do it, cut cut cut, negativity. मैं आपको बोलता हूँ, बहुत सारे सिचुएशंस देता हूँ। मान लीजिए इस समय आपके पास पैसे कम हैं और आपको चिंता हो रही है यार अब क्या होगा, तो क्या बोलना है? कट कट कट, ओके। और फिर क्या बोलना है, अब तो बहुत अच्छा होगा, पैसा हमारा सबसे अच्छा दोस्त है, बार बार आता है, हर बार आता है, नए नए तरीकों से आता है, दिन में भी आता है, रात में भी आता है, अंधेरे में भी आता है, उजाले में भी आता है, सोते समय भी आता है, जागते समय भी आता है। आप कहोगे सर इससे आ जाएगा सच में? मैं गारंटी नहीं दे रहा कि इससे सच में आ जाएगा, लेकिन इससे क्या होगा, आपका माइंड ज़रूर शांत रहेगा। जब माइंड शांत रहेगा तो पैसा कमाने का नया आइडिया आ सकता है, पैसा कमाने का नया आइडिया आ सकता है, या पैसा कमाने के लिए आप शायद नए कोई प्रयत्न कर सकते हैं, या किसी से कुछ सीख सकते हैं, या कोई ऐसी बुक आपके हाथ में आ सकती है जिसमें पैसा कमाने, पैसा बचाने, पैसा इन्वेस्ट करने की कोई विद्या हो। कोई तो छोटी चीज आपके साथ आएगी और वो आप शांत माइंड है इसलिए पकड़ पाओगे। लेकिन अगर आप कहते रहे पैसा कैसे आएगा, पैसा कैसे आएगा, बहुत मुश्किल है, बहुत डिफिकल्ट है, और आपने उस थॉट को कट नहीं किया, आपने अगर उस थॉट को कट नहीं किया ना तो पता है उसी थॉट में घूमते रहोगे। आपके सामने एक अच्छी सी बुक पड़ी होगी, how to invest money, how to earn money. आपका माइंड अशांत रहेगा, बुक हाथ में उठा भी लोगे पढ़ नहीं पाओगे, क्योंकि आपका माइंड कह रहा है पैसा आसानी से नहीं आता, बुक पढ़ने से तो बिल्कुल नहीं आता। Is that true और नॉट? सो दोस्तों, it's a challenge, 21 days challenge. 21 days challenge क्या है? 21 डेज, 21 नहीं 28 डेज चैलेंज है हमारा, पूरा ये महीने का चैलेंज है जब तक ये वर्कशॉप रहेगा। Let's live a complaint free life, no complaint, zero complaints, in fact compliments. Let's live a compliment full life. Okay, her her minute compliment. अरे वाह कितनी अच्छी जिंदगी है, ओ हो हो। यहां पे एक कहानी सुनाना चाहूंगा आपको। एक बेटा, छोटा बच्चा था, पांचवें, पांच साल, पांचवें स्टैंडर्ड में होगा, छठे स्टैंडर्ड में होगा, पापा के पास गया रात को, वो भी आठ, साढ़े आठ, नौ बजे, जब पापा थके हुए हारे हुए ऑफिस से आए। पापा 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 पापा, यू नो हमारे टीचर ने कुछ लिखने को बोला है, वो प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए। पापा गुस्से में थे, दिन भर का थका हुआ, बेटा अभी मेरे पास टाइम नहीं है, जाके सो जाओ। बच्चा बड़ा उदास सा होके जाके सो गया, डायरी वायरी हाथ में लेके। थोड़ी देर बाद खाना वाना खाया, पापा का दिमाग थोड़ा कूल हुआ, सोचा यार बच्चे को फालतू में डांट दिया। बच्चे के कमरे में गए, बच्चे के कमरे में गए और देखा तो बच्चा सो चुका था। उसकी डायरी हाथ में थी, हाथ में से डायरी ली, उसको पढ़ने लगे। उसमें लिखा हुआ था, ऐसी चीज़ें लिखो जो आपकी ज़िंदगी में हैं और आपको बुरी लगती हैं, लेकिन जिनका परिणाम बाद में अच्छा होता है। तो बच्चे ने लिखा हुआ था कि मुझे मेरी परीक्षाएं बुरी लगती है, लेकिन अब मुझे लगता है कि वो बहुत अच्छी हैं, क्योंकि जैसे ही परीक्षा खत्म होती है मेरी छुट्टियां होती है। मुझे लगता है कि मेरी मम्मी मुझे पढ़ने के लिए बोलती है तो वो बुरी है, लेकिन चूंकि मम्मी पढ़ने के लिए बोलती है इसीलिए मम्मी बहुत प्यार भी देती है और मेरे लिए खाना भी बनाती है और कई सारी चीज़ें करती है। मेरे पापा मुझे डांट देते हैं तो मुझे उनकी डांट बुरी लगती है, लेकिन इसका परिणाम ये भी होता है कि मेरे पापा मुझे कंधे पे बिठाते हैं, मेरे साथ खेलते हैं, मेरे खिलौना दिलाते हैं, मैं जो चाहता हूँ मुझे ला के देते हैं, मुझे खिलाते हैं। बच्चा बोलता है मुझे स्कूल जाना अच्छा लगता नहीं है, लेकिन स्कूल जाता हूँ तो मुझे अच्छे फ्रेंड्स मिलते हैं। पिताजी को बड़ा हिट किया ये, और स्पेशली वो बात जिसमें बच्चे ने लिखी थी, मेरे पापा मुझे डांटते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है, लेकिन बाद में मैं देखता हूँ कि वो खिलौने भी दिलाते हैं, सब कुछ दिलाते हैं, तो मेरे पापा अच्छे हैं, आई लव माय फादर. उसने जब लिखा हुआ था तो पिताजी भी बैठे, उन भावुक हो गए थोड़ा, अपने बच्चे को बहुत प्यार से देखने लगे, आंखों में आंसू से आ गए। और उसके बाद उन्होंने भी कहा, अरे वाह, मैं अपने बॉस से नफरत करता हूँ, लेकिन चूंकि मेरे बॉस से नफरत करता हूँ तो मुझे एक इंस्पिरेशन भी मिलती है कि मुझे एक बेटर बॉस बनना है, मैं अच्छी चीज़ें सीखता हूँ। मैं अपनी कंपनी में जाने में मन लगाता नहीं हूँ, लेकिन ये है कि उसी कंपनी से मेरे पास पैसे आते हैं जिससे मैं अपने बच्चे को कुछ दिला पाता हूँ। मुझे सभी के लिए कमाना पड़ता है, मुझे बुरा लगता है, लेकिन खुशी इस बात की है कि मेरे पास परिवार है। मुझे बुरा लगता है जब हर चीज़ का बिल घर पे आता है, लेकिन अच्छा ये है कि बिजली का बिल आता है, मुझे चुकाना पड़ता है, बट बिजली इस्तेमाल करने का मुझे अवसर मिल रहा है। पिताजी ने सारी चीज़ें पॉजिटिव लिख दी। दोस्तों, पिताजी ने लिख दिया 28 डेज तक पॉजिटिविटी, घर में स्वर्ग बन गया। मेरे साथ बोलिए, मेरा घर स्वर्ग है, मेरा घर स्वर्ग है, मेरा घर स्वर्ग है। दूसरा अफर्मेशन, जो मैं खाऊं वो अमृत है, जो मैं खाऊं वो अमृत है। नब्बे प्रतिशत लोग खा रहे हैं, अरे इससे मैं मोटा हो जाऊंगा, इससे ये प्रॉब्लम हो जाएगी, इससे वो प्रॉब्लम हो जाएगी। अरे भाई खा ही रहे हो ना, तो वाई नॉट प्रसाद की तरह खाएं। ये जो खा रहा हूं ये अमृत है। मेरा घर स्वर्ग है। मेरे साथ बोलिए, मेरा घर स्वर्ग है, मेरा घर स्वर्ग है। जो मैं खा रहा हूं वो अमृत है, और जिससे भी मैं मिल रहा हूं वो भगवान है। आपसे मैं इस समय मिल रहा हूं, आप भगवान है मेरे लिए। I really really value you दोस्तों, क्योंकि मैं नहीं कर रहा हूं ये वर्कशॉप। ये वर्कशॉप करने के लिए पूरी कायनात लगी हुई है, पूरी दुनिया लगी हुई है। ऐसे ही आप और नहीं मैं नहीं मिल रहे, पूरी दुनिया लगी हुई है। ये स्टूडियो, ये कैमरा, ये लाइटिंग, सारी टीम, आप सभी लोग, ये यूट्यूब, यूट्यूब को चलाने वाले लाखों लोग, हजारों लोग इन द बैकग्राउंड, वो कंपनियां, उनका पैसा, उतनी सिस्टम्स, सैटेलाइट, पता नहीं cables, internet connection, ISP service provider, oxygen और वातावरण, आंधी तूफान सब कंट्रोल में है, तब जाके ये वर्कशॉप लग रहा है। पूरा ब्रह्मांड इसमें कंट्रीब्यूट कर रहा है। तो हो सकता है ये कभी-कभी डिफिकल्ट हो जाए, लेकिन जहां इतनी शक्तियां लगी हुई है वहां तो सब पॉजिटिव ही होने वाला है। आपको लग रहा है कि जो आपके साथ चल रहा है वो नेगेटिव के लिए है। मेरे एक्सपीरियंस तो ये है कि जब मेरा 17-18 में बहुत नेगेटिव फेज चल रहा था, डेढ़ करोड़ पौने दो करोड़ के मैं लोन पे आ गया था, मेरे पास बैंक वाले घर आने लग गए थे, दो-दो घंटे बैठने लग गए थे घर। मेरी वाइफ डर जाती थी कि भाई आप तो गए हुए हो कमाने के लिए, ये एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे आके बैठ जाते हैं, दिमाग खाते हैं, जाते नहीं है। मैं कहता था फोन पे बात कराओ तो नहीं उठ के जाते। ऐसी सिचुएशन मेरी जब थी, आज मैं अगर पीछे मुड़ के देखूं तो मैं धन्यवाद ही देता हूं और मेरे धन्य हो कि मैं उस समय मेरे टीचर नित्य शांति के पास जा पाया। दोस्तों, ये वर्कशॉप मेरे कारण नहीं हो रही है, मैं इसका सारा क्रेडिट देना चाहूँगा मेरे टीचर नित्य शांति को, जिन्होंने मुझे ये you know मंत्र दिया, when you support the world selflessly the whole universe supports you endlessly. भाई एक प्रोग्राम तेरी ज़िंदगी का जो सबसे अच्छा प्रोग्राम है, सबसे ज़्यादा जिससे तू पैसा कमाता है, उसे फ्री ऑफ कॉस्ट कर दे। दोस्तों तब से मैंने ये करना शुरू किया एंड लिटरली ये बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। मुझे भी मिली ये ब्लेसिंग, मेरे ऊपर भी बरसी और मेरे थ्रू कई लोगों के ऊपर बरसी। लेकिन ये मेरा वर्कशॉप नहीं है, ये मेरे गुरुओं से जो मैंने सीखा, मैं तो सिर्फ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मैं तो एक डाकिया हूँ, चिट्ठी बांट रहा हूँ बस। तो दोस्तों देखिए, जब ये पॉजिटिविटी, जब से मैंने मेरे गुरु की बात मानी और ये पॉजिटिव में मैं रहने लगा, सब कुछ पॉजिटिव होने लगा। उसके पहले मैंने मुश्किल से पचास हज़ार लोगों को ट्रेन किया होगा। अब पिछले तीन चार सालों में मैं डेढ़ दो करोड़ लोगों को ट्रेन कर चुका हूँ। अलग अलग प्लेटफॉर्म पे मैं जा चुका हूँ, बड़े बड़े सेलिब्रिटीज से मैं मिल चुका हूँ, बड़ी बड़ी चीज़ें मेरी ज़िंदगी में हो रही है। भगवान पैसा भी अच्छा खासा दे रहा है, थैंक यू. इतने लोग सुन रहे हैं, मेरा घर स्वर्ग है, पैसा मेरे पास आसानी से आ रहा है। दोस्तों input gets processed and output happens. जो इनपुट दोगे आपको आज नहीं मिलेगा ये एकदम से, चीजों को कभी कभी टाइम लगता है। और पूरा साइंस सिखाऊंगा, law of attraction कैसे काम करता है, क्या सच में काम करता भी है नहीं करता है, कौन से ऐसे टूल्स हैं जिससे ये काम करेगा ज्यादा, कौन से ऐसे टूल्स हैं जिससे बिल्कुल काम नहीं करेगा। हर चीज सिखाऊंगा आपको, हर चीज practically with examples, with science, with facts. बस शर्त यही है, अगले सत्ताईस दिन और आना पड़ेगा, रोज रात को आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक इसी यूट्यूब चैनल पे CoachBSR। और अगर आपको लिंक ना मिले, वेट मत कीजिएगा कि मेरी टीम आपको मैसेज भेजेगी, वेट मत कीजिएगा। अगर आप जिम्मेदार हैं, अगर आपको सीखना है तो सिंपल है, एक सिंगल लिंक दे देता हूं, या तो आप मेरे CoachBSR यूट्यूब चैनल पे आ जाएं, या फिर हमारा एक पेज है ask B S R dot com slash live, ask B S R dot com slash live. ये लिंक पे रोज आपको वीडियो अपने आप मिल जाएगा। यहां पे तो रोज के वीडियो का लिंक चेंज होगा, लेकिन यहां पे भी आप CoachBSR में जाके लाइव स्ट्रीम वाले में आप जा सकते हैं, लाइव वाला सेक्शन, और वहां आपको वीडियो मिल जाएगा। साधना गोल्ड पे आप इसे देख रहे हैं तो वहां मिल जाएगा, लेकिन फिर भी ना मिले ना तो हर लिंक आपको यहां मिल जाएगा। ये जो पेज है ask B S R dot com slash live, रोज इस पेज को विजिट करें। मेरे अपकमिंग वर्कशॉप्स, हमारे को सोशल मीडिया पे फॉलो करना है, मेरी टीम का नंबर, ये वर्कशॉप आप आज अटेंड कर रहे हो, आपको तीन फ्री गिफ्ट और तीन Free Workshops और मैं आपको दे रहा हूँ, वो भी आपको इसी के साथ मिल जाएगा, वो भी इसी पेज पे मिलेगा, ask B S R dot com. एक ही है, यहाँ पे एच टी टी पी एस होना चाहिए, okay, H T T P S colon colon double slash है ना, उसके बिना ये शायद नहीं खुलेगा। Ask B S R dot com slash team, अगर आप इसको स्क्रीन पे भी दिखा सकते हैं तो दिखा दीजिए। इस पेज को रोज देखना है आपको, यहां पे आपको सारी चीजें मिल जाएगी, कुछ ढूंढना नहीं पड़ेगा आपको। ये पूरा अट्ठाईस दिन आप वर्कशॉप अटेंड कीजिए, आपको बहुत इसका सर्टिफिकेट भी मिलेगा। बट आज मैं इतना ही कहूंगा, live a complain free life for this month. ये मंथ मेरे साथ गुजारिए, कंप्लेन फ्री होके जिए। मैं वादा करता हूँ मिरेकल्स ही मिरेकल्स होंगे लाइफ में। मैं वादा करता हूँ आप में से हर एक व्यक्ति बहुत आगे बढ़ेगा। दोस्तों, वो ही करते रहे जो करते आए हो तो वो ही मिलता रहेगा जो मिलता आया है। थोड़ा सा शिफ्ट कर दीजिए एक मिनट के लिए। लास्ट में मैं बात करूंगा जाते जाते, ये Magic OF Thinking Rich वो है जिसने कई लोगों को वेंटिलेटर से बाहर निकाला है कोविड में। ये Magic OF Thinking Rich वो वर्कशॉप है जिसके कारण कई नेगेटिव लोगों की ज़िंदगी में बहुत भयंकर पॉजिटिविटी आती है आई है। कई लोगों के डिवोर्सेस रुके हैं, कई लोगों के डूबे हुए बिजनेसेस फिर से खड़े हुए हैं और एक करोड़ से ज़्यादा लोगों की ज़िंदगी में प्रेरणा आई है। कई लोग इसे गांव में स्क्रीन लगा के अपने गांव वालों को दिखाते हैं। ये वो वर्कशॉप है जो हॉस्पिटल्स में चलाई गई है कई पॉजिटिविटी लोगों को देने के लिए। आज ही मेरे पास एक मैसेज आया कि सर मैंने है ना एक हॉल अरेंज किया है और उसमें दो सौ गद्दे किराए पे लाके एक टीवी नया लगाया है और मैं दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ लोगों को रोज़ इस हॉल में बिठा के ये Magic OF Thinking Rich सिखाऊंगा। अगर आप में से कोई भी ऐसा कर रहा है तो उसको दिल से प्रणाम, कोटि कोटि प्रणाम। दोस्तों, ये छोटे छोटे सहयोग ही भारत को पॉजिटिव बनाएंगे। अदरवाइज दिन रात एंटरटेनमेंट का कंटेंट है, उससे लगता तो है, हंस तो लेते हैं हम थोड़ी सी देर के लिए, लेकिन उससे हमारे जीवन की कोई सुलझन नहीं हो रही है, उलझता जा रहा है जीवन, बल्कि हमें कुछ और दिखाया जा रहा है जो हम बनना नहीं चाहते, जो हम हैं नहीं। वो समझिए जहां आप जाना चाहते हो। माइंड को वो ही दीजिए जो आपके लिए सबसे उपयुक्त है। सो दोस्तों, वो खाना दोगे माइंड को तो माइंड आपको पता नहीं कहाँ पहुंचा देगा। आज तक मैंने कहा अट्ठाईस साल का जब तक एक बच्चा होता है या बीस साल का होता है, तब तक लाखों नेगेटिव घटनाएं और लाखों नेगेटिव चीज़ें या ऑर्डिनरी चीज़ें उसके आसपास चल रही होती है। वो इतने साल की नेगेटिव प्रोग्रामिंग को कैसे हटाएं, उसके लिए ही ये अट्ठाईस दिन का इंतज़ाम है दोस्तों। सो, रोज जुड़ें Magic of Thinking Rich season six में। आज पहला दिन है, कल दूसरा दिन है। कल सीखेंगे हम तीन पावरफुल बातें जो अगर आपने अपने जीवन में उतार ली तो मज़ा आ जाएगा। कल आप हमारे गेस्ट Rj Kartik से भी मिलेंगे। Rj Kartik is going to come and make this workshop even more lively. मैं उनका इंटरव्यू करूंगा, बहुत सारी बातें उनसे भी सीखेंगे, उनकी मज़ेदार कहानियां सुनेंगे। और परसों के दिन श्री राम वर्मा सर आ रहे हैं, एनएलपी के बहुत बड़े कोच हैं हिंदुस्तान के। तो पाँच तारीख को भी ज़बरदस्त सेशन मुझसे, मैं आपको कुछ और पावरफुल बातें सबकॉन्शियस माइंड और उसके बारे में सिखाऊंगा और उसी को कॉम्प्लीमेंट करने के लिए राम वर्मा सर आएंगे। मतलब ये वर्कशॉप नहीं, ये एक महाकुंभ है, ये एक लर्निंग का फेस्टिवल है, ये उत्सव है दोस्तों। इस उत्सव में जुड़े रहें, ये लिंक इस वर्कशॉप का सभी को फैला दें, अपने गांव में, घर में, अपने दोस्तों के साथ। हाथ जोड़ के विनती है, मैं वादा करता हूं आप किसी की ज़िंदगी को पूरी तरह से बदलने में, पूरी तरह से बदलने में एक बहुत बड़ा निमित्त बन पाएंगे। आज मैं यहीं पे अपनी वाणी को विराम देना चाहूँगा दोस्तों। आप सभी का जुड़ने के लिए दिल से धन्यवाद। एंड मैं जानता हूं आपने बड़ा टाइम निकाला। कहते हैं जो कोई आदमी अपना समय निकालता है, मतलब वो अपने जीवन का सबसे बड़ा गिफ्ट उस इंसान को देता है। आपने इतना बड़ा गिफ्ट मुझे दिया है दोस्तों, मेरा उत्साह बढ़ गया है। कल मैं और ज़्यादा ऊर्जा के साथ आऊँगा, और ज़्यादा बेटर लर्निंग के साथ आऊँगा, और कल मैं वादा करता हूँ आपके जीवन को बदलने का सबसे सिंपल, सबसे आसान और सबसे बड़ा टूल आपको बताऊंगा, विच विल शिफ्ट एवरीथिंग। मेरे साथ कल जब आप जुड़ेंगे आपके एक नया करंट महसूस होगा।
Love you everyone. Thank you so much for joining us in the Magic of Thinking Rich Season 6। Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज़्यादा ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए इस वीडियो को, लाइक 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 करते जाए। एंड हमारा पेज askbsr.com/live हर रोज विजिट करें एवरी डे अपडेट्स के साथ। एंड जितने भी प्राइजेस अगर आपको जीतने हैं, गिव अवेज अगर आपको जीतने हैं, तो इस वीडियो वर्कशॉप से आपने क्या सीखा उसको अपने दोस्तों के साथ क्या, क्या कहते हैं टैग कीजिए, उन्हें शेयर कीजिए, मुझे भी टैग कीजिए। And lucky winners will have either 51,000 rupees, 21,000 rupees, 11,000 rupees या बहुत सारे मेरे कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों। Thank you so much, love you and take care. भगवान आपको हमेशा सुखी रखे। मैं एक छोटा सा लास्ट में कहूंगा, नमः पार्वती पतये, हर हर महादेव। प्रणाम and thank you, love you, bye bye.
कमाल करो, अरे जो भी करो कमाल करो, अरे जो भी करो कमाल करो।
किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि वो बुलंदियां भी किस काम की कि इंसान तो चढ़े लेकिन इंसानियत उतर जाए। लाइफ में रिच होने के बाद भी आप ग्राउंडेड रहें, हम्बल रहें, ऐसी बहुत सारी बातें आपको बताने के लिए मैं यानी कि Rj Kartik आ रहा हूं the Magic of Thinking Rich Season 6 में CoachBSR के साथ। यूट्यूब चैनल CoachBSR पर आप जुड़ जाइए। लगातार लाइव वर्कशॉप में आपको बहुत सारी बातें, बहुत सारी लाइफ लर्निंग्स सीखने को, देखने को मिलती रहेंगी। So I am super excited for the Magic of Thinking Rich Season 6 with CoachBSR।
नमस्कार, मैं हूं sonu sood और मैं आ रहा हूं the Magic of Thinking Rich Season 6 में भूपेंद्र जी के साथ। बड़ा ही स्पेशल समय है, बड़ा ही स्पेशल बंदा है यार। I am sure it's going to inspire all of us. Really really looking forward to this and guys जुड़ते हैं जल्दी यार, दिल से।
अगर आप Magic of Thinking Rich Season 6 को फॉलो करते हैं तो ये वीडियो जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपके पास मौका है 51,000 रुपए तक के प्राइजेस जीतने का। ये प्राइजेस क्या-क्या हो सकते हैं? प्राइजेस हो सकते हैं 51,000 रुपए का कैश प्राइज, 21,000 का कैश प्राइज, 11,000 का कैश प्राइज और उसके अलावा बहुत सारे गिव अवेज, जैसे कि आपको मेरे कुछ कोर्सेज फ्री मिल सकते हैं, मेरे साथ लाइव स्टूडियो में मिलने का मौका आपको मिल सकता है और भी कई सारे प्राइजेस आपको मिल सकते हैं। करना क्या है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स है कि कैसे आप इन प्राइजेस को जीत सकते हैं। बस आप शुरू कीजिए और फिर देखिए मजा ही मजा। See you.
डरने वालों के हाथों में डर के हाथ। तुम जो भी करो कमाल करो, मुट्ठी में कर लो ये दुनिया अब भर ले उड़ा तेरा आसमां, पूरा होगा अब हर सपना तू सोच बड़ा हाथ उठा।
अब बहुत बड़ा सोचेगा इंडिया।
मुट्ठी।